चैप्टर 91 रियांश और परिधि का एक होना दिल। कार में बैठे बैठे ही रियांश अपने आईपैड में देख सकता था कि को लोग कितने दहशत में हैं और अपने हाथ पैर खोलने की कोशिश कर रहे थे ताकि वो वहां से बचकर निकल सके, लेकिन उन्हें जंजीरों से बंधा गया था, तो भला वो कैसे छूटते। रियांश ने अब ज्यादा देर न करते हुए अपनी जेब से एक छोटा सा रिमोट बाहर निकाला और एक बटन प्रेस कर दिया। अचानक ही उस सुनसान जगह पर एक जोरदार आवाज के साथ वो लकड़ी का घर ब्लास्ट हो गया और उस लकड़ी के बने घर और उसके अंदर बंधे हुए लोगों की धज्जियां उड़ गई। रियांश ने आंखें बंद कर सीट से टेक लगाकर एक गहरी सांस ली। आज फाइनली उसने अपना काम पूरा किया था जिसके लिए वो यहाँ आया था। आज से लगभग दो ढाई महीने पहले उसे राघव ने इन्फॉर्म किया था कि एक बिजनेसमैन जिसका नाम आशुतोष था वो आतंकवादी संगठन से मिलकर उन्हें वेपन्स प्रोवाइड करता था, लेकिन कोई सबूत न होने की वजह से आज तक कोई उसे हाथ तक नहीं लगा सका। ये सुनते ही रियांश का खून खौल उठा और उसने राघव से कहलवाकर आशुतोष को रातों रात गायब करवाकर उसे यहाँ शिमला में कैद कर दिया और यहाँ तक कि उसने उसकी कंपनी को भी बर्बाद कर दिया। राघव आशुतोष को डेली टॉर्चर करता था उससे उन टेररिस्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन जानने के लिए, लेकिन आशुतोष ने कभी अपना मुंह नहीं खोला और राघव को खुद ही उन टेररिस्ट्स के बारे में पता लगाना पड़ा। और जैसे ही उसे इंफॉर्मेशन मिली कि वो लोग शिमला में है, उसने ये बात रियांश को बता दी और रियांश सबसे झूठ बोलकर यहाँ आ गया, क्योंकि उसे अच्छे से पता यहाँ कि वो लोगों उस पर अटैक जरूर करेंगे, क्योंकि उसने पहले भी उनके काम को बिगाड़ा था। उनके काफी हद तक प्लान्स को रियांश ने ही बर्बाद कर दिया था, जिसकी खुन्नस वो लोग उसे अपने रास्ते से हटाकर निकालना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने रियांश पर नजर रखने के लिए अपने एक आदमी को उसके पीछे छोड़ दिया, जो उन्हें रियांश की इंफॉर्मेशन देता रहता था, और वो लोग बस सही समय का वेट कर रहे थे जब वो रियांश पर अटैक कर सके। जब फाइनली उन्हें इस बात पर यकीन हो गया कि रियांश यहाँ अकेला आया है, उसके आसपास उसकी टीम नहीं है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए, तब जाकर उन्होंने उस पर अटैक किया, लेकिन उल्टा उनका प्लान उन्हीं पर बैकफायर हो गया और रियांश के बदले आज उन्हीं की चिता जल रही थी। कोष्टक। रियांश जब अपनी कार ड्राइव कर विला पहुंचा तब रात के दो बज चुके थे। बाहर तेज ठंडी हवाएं चल रही थी, जिससे रियांश ने अंदाजा लगा दिया कि मौसम खराब हो रहा था। वो जब अपने कमरे में आया तो उसे परिधि कमरे में कहीं नजर नहीं आई, लेकिन जब उसने बालकनी की ओर देखा तो उसे वहां किसी की परछाई नजर आई।
रियांश के घर से जाने के बाद परिधि उन दोनों की शादी के बारे में सोच रही थी और ये भी कि वो कैसे अपनी माँ को उसके लिए मनाएगी। अब परिधि भी रियांश को छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहती थी। उसे अब पूरी जिंदगी रियांश के साथ ही बितानी थी। वो उसके बिना जीना अपने सपने में भी इमेजिन नहीं करना चाहती थी। जिस तरह रियांश उससे प्यार करता था, अब वो भी उससे प्यार करने लगी थी। उसके लिए प्यार वो ही था जो कि रियांश ने उसे बताया था कि जिसके बिना आप अपनी लाइफ भी इमेजिन न कर सके, जिसकी हर एक सांस में आपकी सांसें जुड़ी हुई हो। और ये बातें परिधि रियांश के लिए महसूस करती थी, जिसका मतलब साफ था कि उसे उससे प्यार हो गया था। परिधि अपनी माँ और रियांश के बारे में सोचते सोचते इस सब में इतना डूब गई कि उसे पता भी नहीं चला कि कब रियांश घर वापस आ गया। तुम अभी तक सोई क्यों नहीं? एक प्यार सी लेकिन साथ में हल्के गुस्से से भरी आवाज परिधि को सुनाई दी और वो अपने सेंस में वापस आए गई। जब उसने पलटकर देखा तो रियांश हल्के गुस्से से उसे ही घूरे जा रहा था। तुम आ गए, कहते हुए परिधि रियांश के पास गई और उसे हग कर लिया। रियांश ने भी उसे अपनी बाहों में भर लिया और प्यार से उसके सर को सहलाते हुए वापस बोला, मैंने पूछा तुम अभी तक सोई क्यों नहीं? परिधि ऐसे ही उसे हग किए हुए बोली, वो मुझे नींद नहीं आ रही थी। लेकिन बच्चा आज मौसम भी कुछ ठीक नहीं है, ऐसे में तुम्हें इतनी देर रात तक जागना नहीं चाहिए। अब चलो अंदर सो जाते हैं। रियांश ने इतना कहा ही था कि वहां तेज हवाओं के साथ साथ बारिश भी शुरू हो गई। परिधि और रियांश जल्दी से बालकनी से कमरे में वापस आ गए, लेकिन थोड़ा बहुत तो वो भीग चुके थे। रियांश ने अपना जैकेट उतार दिया और टाई निकालकर अपने शर्ट के बटन को खोलते हुए जब वो पीछे मुड़ा तो उसकी नजरें परिधि पर ही ठहरी सी गई। वो उसे देखते हुए भूल ही गया कि वो अभी अभी हॉट शावर लेने जाने वाला था। वो किसी हिप्नोटाइज व्यक्ति की तरह परिधि की ओर धीरे धीरे बढ़ने लगा, जहां परिधि अपने कपड़े झिड़क रही थी जो हल्के गीले हो चुके थे। फिर उसने अपने हाथों की उंगलियों को अपने बालों में फिराया और उसे भी झिड़कने लगी। लेकिन रियांश की नजरें तो परिधि के चेहरे से होते हुए उसकी गर्दन पर पड़ी उन पानी की बूंदे पर टिकी थी जो परिधि के गर्दन से होते हुए उसके सीने में जाकर समा जा रही थी। ये देख उसका गला सूखने लगा, उसकी प्यास बढ़ने लगी। उसे ऐसा लगा रहा था जैसे उसका गला जल रहा है और जिसे पानी की जरूरत हो। रियांश मदहोशी में चलते हुए परिधि के पास आया और धीरे से उसने उसके हाथ की कलाई को पकड़ लिया और उसे अपनी बाहों में खींच लिया। परिधि उसे अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके हैरानी से देखने लगी। रियांश ने उसके रिएक्शन को नोटिस ना करते हुए अपने दूसरे से हाथ से उसकी गर्दन को प्यार से पकड़ा और अपना चेहरा थोड़ा नीचे झुकाते हुए उसकी गर्दन की दूसरी साइड जहां पर पानी की बूंदें अभी भी नजर आ रही थी, उसने वहां अपने होंठों को रख उन पानी की बूंदों को पीने लगा।
रियांश के ऐसा करते ही परिधि के तो रोंगटे ही खड़े हो गए। उसका दिल सौ की स्पीड पर दौड़ रहा था। उसे ऐसा फील होने लगा जैसे उसका दिल उसके सीने से बाहर निकल आएगा। रियांश जैसे जैसे परिधि की गर्दन कंधे को चूम कर उन पानी की बूंदों को अपने अंदर समा रहा था, वैसे वैसे उसकी पकड़ परिधि की कमर पर और कसती जा रही थी। वो धीरे धीरे बेकाबू हो रहा था। वहीं परिधि भी रियांश की ऐसी साइड देखकर अंदर ही अंदर कांप रही थी। उसे थोड़ा डर लग रहा था, जो नेचुरल था हर लड़की के लिए। परिधि ने गहरी गहरी सांसें लेते हुए धीरे से रियांश को पुकारा। रियांश समझ गया कि परिधि उससे क्या कहना चाहती है, लेकिन आज वो किसी भी हाल में अपने आप को रोकना नहीं चाहता था। वो परिधि को अपना बना लेना चाहता था। रियांश परिधि के गर्दन को किस करते हुए ही अपनी सिडेक्टिव वॉइस बोला, प्लीज परी आज नहीं, आज मुझे मत रोकना, मैं खुद को अब और कंट्रोल नहीं कर सकता, मुझे तुम चाहिए, सिर्फ तुम, वो भी पूरी तरह से। बोलते हुए रियांश ने परिधि की गर्दन को किस करना बंद कर दिया और अपने दोनों हाथों से उसके चेहरे को थामते हुए रियांश ने अपने सर को परिधि के सिर से जोड़ दिया और अपनी धीमी आवाज में वो आगे बोला, मैं तुम्हें पूरा अपना बना लेना चाहता हूँ परी, तुम पर अपनी मोहर लगाना चाहता हूँ, तुम्हें अपने बेपनाह प्यार का एहसास कराना चाहता हूँ। क्या तुम उससे में मेरा साथ दोगी? क्या तुम आज मुझे अपने पति के रूप में पूरी तरह से अपनाओगी? परिधि को रियांश की बातें ज्यादा कुछ तो समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन उसे इतना जरूर पता था कि उसके सामने खड़ा आदमी उससे बहुत प्यार करता है, जिस पर वो आंख बंद करके भरोसा कर सकती थी और जिसके साथ उसने अपनी पूरी जिंदगी बिताने का फैसला भी कर लिया था। फिर उसकी बात मानने में उसे क्या ही हर्ज हो सकता था। परिधि ने बिना रियांश की ओर देखे अपनी गर्दन हाँ में हिलाते हुए अपनी मंजूरी दे दी, जिसे देख रियांश के पैर खुशी के मारे जमीन पर ही नहीं टिक रहे थे। उसे ऐसा लगा रहा था जैसे कि परिधि ने उसे सब कुछ दे दिया हो, जिसे वो शब्दों में बयां नहीं कर सकता था। रियांश ने झट से परिधि को अपनी बाहों में उठा लिया और बेड के पास ले जाकर उसे आराम से बेड पर लेटा दिया। उन दोनों की आंखें सिर्फ एक दूसरे पर टिकी हुई थी। दोनों एक दूसरे को प्यार से देखे जा रहे थे। रियांश परिधि के पास बैठते हुए उसकी तरफ झुककर धीरे से उसके चेरी जैसे होंठों पर अपने होंठ रख देता है और उसे चूमने लगता है। परिधि भी रियांश को किस करते हुए अपनी दोनों बाहें रियांश के गले में लपेट लेती है। रियांश के भी हाथ परिधि की कमर के चारों ओर लिपट गए थे। वो पूरी तरह से परिधि के ऊपर आ गया था, लेकिन उसने इस बात का ध्यान रखा था कि उसका पूरा वेट परिधि के ऊपर न आ जाए, वरना वो बेचारी नाजुक सी कली उसके भारी भरकम शरीर के नीचे दबकर रह जाएगी। रियांश की वो किस अब पैशनेट किस में बदल चुकी थी। जब उसे लगा कि परिधि को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, जब जाकर उसने उसके चेरी जैसे होठों को रिलीज किया।
परिधि लंबी लंबी साँसें ले रही थी। वो अपनी बेकाबू हो रही सांसों को काबू में करने की कोशिश कर रही थी। रियांश भी गहरी साँसें लेते हुए परिधि को बड़े प्यार से देख रहा था। वो उसे देखते हुए थोड़ा सा ऊपर की ओर उठा और जल्दी से अपने शर्ट के बटन खोल दिए और अपनी व्हाइट शर्ट को उतार कर बेड के नीचे फर्श पर फेंक दी। रियांश ने अपनी लंबी और पतली उंगलियों से परिधि के नाइट सूट के बटन खोलने शुरू कर दिए थे, लेकिन उस वक्त परिधि अभी भी अपने सेंस में वापस नहीं आई थी, जिससे उसे पता भी नहीं चला कि कब रियांश ने उसके नाइट सूट की उतारकर उसके शरीर से अलग कर दिया था। जब तक परिधि अपने सेंस में वापस आई तब तक रियांश वापस उसके ऊपर आकर उसके बॉडी पर किस करते हुए उस पर अपने निशान भी छोड़ने लगा था। परिधि की साँसें और बेकाबू होने लगी थी, क्योंकि जब जब रियांश परिधि को उसकी गर्दन, कंधे, कॉलर बोन और उसके ब्रेस्ट पर किस या लव बाइट देता था तो उसकी सिसकियां निकल जाती थी और उसकी पकड़ रियांश की पीठ पर और कस जाती थी, जिससे रियांश की पीठ पर परिधि के नाखून चुभ रहे थे। लेकिन भला रियांश को क्या फर्क पड़ने वाला था। रियांश के हर एक टच से परिधि मोन करने लगती थी, जिससे रियांश और ज्यादा एक्साइटेड हो जाता था। और वाइल्ड भी उसने अपने पैरों से परिधि के पैरों को भी ब्लॉक कर दिया था। वो अपने पैरों की उंगलियों से परिधि के नाजुक पैरों को तो कभी उसके पैरों की उंगलियों से छेड़खानी कर रहा था, जिससे परिधि को अपने पैरों में गुदगुदी हो रही थी। लेकिन रियांश उसे एक इंच भी हिलने नहीं दे रहा था। धीरे धीरे रियांश ने उन दोनों के ही कपड़े उतारकर फर्श पर इधर उधर फेंक दिए और परिधि के हर एक बॉडी पार्ट पर वो अपने निशान छोड़ते जा रहा था। जब वो अपने मुकाम पर पुंचा बचने वाले थे तब रियांश ने परिधि के कानों पर चूमते हुए अपनी धीमी लेकिन मदहोश कर देने वाली आवाज में कहा, बेबी, अब कोने करने हा रहा हूँ, उसने तुम्हें थोड़ा दर्द होगा, बट don't worry, ये दर्द सिर्फ थोड़ी देर के लिए होगा, उसके बाद तुम बेटर फील करोगी। ये दर्द हर लड़की को अपने फर्स्ट टाइम पर होता है, तो प्लीज इससे तुम डरना मत, मैं हूं तुम्हारे साथ, I promise मैं तुम्हारे साथ जितना हो सके उतना जेंटल रहूंगा। परिधि ने रियांश की बातों को सुना तो सही, लेकिन उसका दिमाग उस वक्त कुछ सोचने समझने की क्षमता में नहीं था, इसीलिए उसने बस अपनी सहमति में अपनी गर्दन हाँ में हिला दी। रियांश को परिधि की ओर से परमिशन मिलते ही वो उसके होंठों पर किस करने लगा और धीरे से उसके अंदर एंटर कर गया। परिधि की आंखें अचानक ही आंसुओं से भर गई। वो उस दर्द को सहन नहीं कर पा रही थी, वो रोते हुए जोर जोर से चीखना चाहती थी, रियांश को खुद से करना चाहती थी, लेकिन रियांश ने उसकी दोनों कलाइयों को पकड़ते हुए बेड पर दबा दिया और परिधि के होंठों पर किस करते हुए उसने थोड़ी देर रुकने का फैसला किया और इसे ही परिधि के होंठों का रस पीता रहा।
थोड़ी देर बाद परिधि भी शांत हो गई। उसका दर्द काफी हद तक कम हो गया था। जब रियांश ने ये महसूस किया तब जाकर वो भी रिलैक्स हो पाया और उन दोनों के प्यार का सिलसिला शुरू हो गया। उस पूरे कमरे में परिधि की सिसकियां सुनाई दे रही थी। वहीं कमरे बाहर बारिश अपने जोरों पर थी और ठंडी हवाएं भी काफी तेज थी। बिजली चमकने की तेज आवाजें भी आ रही थी, मानो कोई तूफान आया हो। लेकिन बाहर जितनी भी ठंड हो, कमरे के अंदर का माहौल उतना ही गर्म था। आज दो दिल सिर्फ जिस्म से ही नहीं बल्कि आत्मा से भी एक हो चुके थे। लेकिन कहते हैं ना कि खुशियों को नजर लगते देर नहीं लगती, ऐसा ही कुछ रियांश और परिधि के साथ भी हुआ। जिस दिन रियांश को अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिली थी, उसी दिन उसे जिंदगी भर का दर्द मिला। टू बी कंटिन्यूड, चैप्टर 92, परिधि की शरारतें और गायब होना दिल। लेकिन कहते हैं ना कि खुशियों को नजर लगते देर नहीं लगती, ऐसा ही कुछ रियांश और परिधि के साथ भी हुआ। जिस दिन रियांश को अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिली थी, उसी दिन उसे जिंदगी भर का दर्द मिला। रियांश सोफे पर बैठे हुए अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था। तभी परिधि उसके पास आई और अपने हाथ में जो ढेर सारी ड्रेसेस उसने कैरी की हुई थी, उन्हें बारी बारी अपने ऊपर रखकर रियांश से पूछ रही थी कि क्या ये ड्रेस अच्छी है या ये ड्रेस उस पर अच्छी लगेगी। रियांश बिना एक नज़र उस पर डाले बस हम या हाँ में जवाब दे देता। रियांश का बिना उसे किसी भी ड्रेस में देखे बरबर एक आंसर देने पर वो बुरी तरह चीड़ गई। उसने सारी ड्रेसेस को दर किनारे किया और रियांश के लैपटॉप को बंद करके उसे सौर टेबल पर रखकर खुद रियांश की गोद में जा बैठी। ये सब इतनी अचानक हुआ कि रियांश को कुछ बोलने का या रिएक्ट करने का मौका ही नहीं मिला। लेकिन परिधि जिस लापरवाही से इसी गोद में बैठी थी, उसे डर था कि कहीं वो गिर न जाए, इसीलिए उसने तुरंत उसकी कमर को पकड़ लिया और उसे अपने करीब खींच भी लिया। ये कैसी हरकत थी परी, अगर मैं तुम्हें नहीं थमता तो तुम नीचे गिर जाती, और अगर तुम्हें कहीं चोट लग जाती तो? रियांश ने परिधि को डांटते हुए कहा। इस पर परिधि ने एक नज़र रियांश को घूरा, फिर अपनी अपना मुंह फुलाकर अपनी नजरें उस पर से फेर ली। रियांश को उसका यूं उसे इग्नोर करना कुछ समझ में नहीं आया, तो उसने अपने एक हाथ से उसके चेहरे को पकड़ा और अपनी तरफ करते हुए कंफ्यूज होते हुए बोला, क्या हुआ, ऐसे मुंह क्यों फुला रखा है तुमने? परिधि ने गुस्से से उसके हाथ को झटक दिया और पाउट बनाकर शिकायत करते हुए बोली, अब आप मुझसे प्यार नहीं करते। परिधि की बात सुन रियांश की भौहें उठ गई और वो बोला, और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि अब मैं तुमसे प्यार नहीं करता? क्योंकि पहले आप मेरा कितना ख्याल रखते थे और मुझे कभी इग्नोर भी नहीं करते थे, लेकिन अब अब क्या? रियांश ने पूछा, जब उसने देखा कि परिधि अचानक रुक गई। लेकिन अब आप मुझ पर कोई ध्यान नहीं देते, बस हमेशा अपनी दूसरी पत्नी के साथ चिपके रहते हैं, परिधि ने मुंह बनाते हुए कहा।
रियांश की आंखें छोटी हो गई। भला उसने कब दूसरी शादी की? लेकिन तभी उसके दिमाग में कुछ क्लिक हुआ। अगर तुम मेरे लैपटॉप की बात कर रही हो तो मैं तुम्हें बता दूं कि वो काम करने के लिए ही होता है, और उसमें मैं बस अपना काम ही कर रहा था। रियांश ने परिधि के बालों पर अपना हाथ फेरते हुए उसे प्यार से समझाया। लेकिन परिधि कहाँ मानने वाला थी। वो किसी छोटे बच्चे की तरह जिद करते हुए बोली, नहीं मुझे वो सब नहीं पता, मुझे बस इतना पता है कि जब मैं आपके पास आऊं तो आपका पूरा ध्यान सिर्फ मुझ पर होना चाहिए। परिधि की ऐसी बातें सुन रियांश हक्का बक्का रह गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अचानक परिधि के अंदर किसकी आत्मा आ गई जो वो ऐसी बातें कर रही है। रियांश ने जैसे तैसे करके परिधि को समझाया और मना भी लिया। परिधि ने अपनी दोनों बाहों को रियांश के गले के चारों ओर लपेट लिए। एक बार फिर रियांश हैरान रह गया, क्योंकि परिधि पहले कभी भी ऐसे बिहेव नहीं करती थी, फिर अचानक उसे हो क्या गया है, उसे समझ नहीं आ रहा था। परिधि ने अपने चेहरे को रियांश के चेहरे के पास ले जाकर उसके माथे को हल्के से चूम लिया था। रियांश की आंखें अपने आप बंद हो गई और उसकी पकड़ परिधि की कमर पर और कस गई। परिधि ने बारी बारी रियांश के चेहरे को चूम लिया। कभी वो उसकी लंबी लंबी पलकों को तो कभी नाक को, तो कभी उसके गाल तो कभी उसके कान को किस कर रही थी आए, लेकिन जैसे ही वो उसके चेहरे को चूमते हुए उसके होंठों तक पहुंची, लेकिन तभी उसे एक शरारत सूझी और उसने उसके होठों को जोर से बाइट कर लिया और रियांश की गोद से उठकर वहां से भाग गई। जब तक रियांश अपने होश में आया तब तक तो परिधि वहां से भाग चुकी थी। रियांश ने अपने होंठों को छू कर देखा तो उसके होंठों से हल्का हल्का ब्लड निकल रहा था। उसने कमरे के डोर की ओर देखते हुए हल्की मुस्कान के साथ बोला, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं परी। कहते हुए रियांश भी उसे पकड़ने उसके पीछे पीछे दौड़ पड़ा। जब वो बाहर आया तो बाहर कोहरा छाया हुआ था और परिधि उसे देखकर खिलखिलाते हुए हंस रही थी जैसे कि वो उसका मजाक उड़ा रही हो। रियांश भी हल्की मुस्कान के साथ उसके पीछे पीछे दौड़ने लगा। परिधि उस कोहरे को चीरते हुए रियांश को अपने पीछे ऐसे आता देख खिलखिलाते हुए हंसने लगी और अपना हाथ आगे बढ़ाकर उसे अपने पास आने का इशारा करती है। आओ पकड़ो मुझे, बोलते हुए वो हंसने लगी और फिर से उस कोहरे को चीरते हुए आगे की ओर भागने लगी। तभी रियांश भी हंसते हुए उसके पीछे पीछे भागते हुए आया और परिधि उससे बचकर और आगे भाग पाती उससे पहले ही रियांश ने परिधि को पीछे से ही अपनी बाहों में कैद कर लिया, जिसे देख परिधि का मुंह बन गया और रियांश उसका ऐसा चेहरा देख हंस पड़ा।
और धीरे से परिधि के बालों को आगे की तरफ करके उसके कंधे को प्यार से अपने होंठों से चूमते हुए उसके कान के पास जाकर धीरे से पर अपनी जुनून भरी आवाज में बोला, चाहे तुम कहीं भी चली जाओ, तुम्हें लौटकर तो मेरे पास ही आना है क्योंकि मैं तुम्हें कहीं से भी ढूंढ निकालूंगा। तुम सिर्फ मेरी हो, सिर्फ मेरी, और तुम्हें मुझसे दूर जाने की इजाजत नहीं है। तुम्हें हमेशा मेरे पास मेरे साथ रहना है, सिर्फ और सिर्फ मेरा बनकर, because you are only my. कहते हुए रियांश ने परिधि को अपनी तरफ घुमाया और उसके होंठों पर अपने होंठ रखकर उसे शिद्दत से चूमने लगा। वो भी अपने आप को रोक ना पाए और उसका साथ देने लगी। थोड़ी देर ऐसे ही एक दूसरे को चूमने के बाद वो उसे रिल्स कर देता है, लेकिन तभी और घना कोहरा छा जाता है और रियांश के हाथ से परिधि का हाथ छूट जाता है और परिधि उसकी आंखों के सामने से ही अचानक गायब हो जाती है। ये देख रियांश डर जाता है और परिधि को आवाज देते हुए उसे आसपास ढूंढने लगता है। परी, परी, कहाँ हो तुम? परी लिसन, अगर ये तुम्हारा कोई मजाक है ना तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। सुन रही हो ना तुम? परी, परी। रियांश का दिल जोरों से धड़क रहा था। पता नहीं क्यों लेकिन उसे अंदर ही अंदर किसी अनहोनी के होने का अंदेशा हो रहा था। परिधि को ना ढूंढ पाने की वजह से उसे और भी डर लग रहा था, जैसे कोई उससे उसकी जिंदगी छीनने वाला हो। रियांश घबराया हुआ इधर से उधर परिधि को उस कोहरे में ढूंढ रहा था, लेकिन उसे परिधि कहीं नहीं दिख रही थी। अब तो रियांश की आंखें भी नम हो चुकी थी। उसे अपने दिल में एक दर्द सा महसूस हो रहा था जिसे वो बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहा था। थका हार कर वो जोर से परिधि का नाम पुकारते हुए अपने घुटनों के बल बैठ जाता है। To be continued. Chapter 93, Paridhi is pregnant. दिल रियांश घबराया हुआ इधर से उधर परिधि को उस कोहरे में ढूंढ रहा था, लेकिन उसे परिधि कहीं नहीं दिख रही थी। अब तो रियांश की आंखें भी नम हो चुकी थी। उसे अपने दिल में एक दर्द सा महसूस हो रहा था जिसे वो बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहा था। थका हार कर वो जोर से परिधि का नाम पुकारते हुए अपने घुटनों के बल बैठ जाता है। धीरे धीरे कोहरा छटने लगता है। तभी रियांश अपनी गर्दन ऊपर कर जब सामने की ओर देखता है तो उसे उससे काफी दूरी पर एक विशाल पेड़ के पीछे की साइड पर एक वाइट दुपट्टा दिखाई देता है। उसे देखते ही रियांश खुद से ही बड़बड़ाते हुए बोला, ये ये दुपट्टा तो परी का है। इतना कहते ही रियांश लगभग भागते हुए उस पेड़ के पीछे गया जहां उसे परिधि बेहोश पड़ी मिली। ये देख रियांश का दिल बैठ गया। उसे दोबारा घबराहट होने लगी। वो अपने घुटनों के बल बैठकर उसके चेहरे को थपथपाने लगा, लेकिन परिधि होश में नहीं आ रही थी। रियांश ने ज्यादा देर ना करते हुए उसे अपनी गोद में उठाया और उसे अपने विला के अंदर अपने रूम में ले जाकर बेड पर लेटा दिया और जल्दी से डॉक्टर को कॉल करके उन्हें अपने विला पर बुला लिया।
जब तक डॉक्टर नहीं आई तब तक रियांश ने परिधि के हाथ और पैर को रब करता रहा, जिससे परिधि को धीरे धीरे होश आने लगा। तब जाकर रियांश ने चैन की सांस ली। Thank God कि तुम ठीक हो, वरना तुमने तो मेरी जान ही निकाल दी थी, रियांश ने एक लंबी गहरी सांस लेते हुए कहा। परिधि कुछ कहती इससे पहले ही वहां एक लेडी डॉक्टर आ जाती है। रियांश उन्हें परिधि को चेक करने का बोल साइड हो जाता है। परिधि का चेकअप करने के बाद डॉक्टर रियांश के पास गई, लेकिन इससे पहले कि वो उसे कुछ कह पाती, रियांश ने टेंस होते हुए डॉक्टर पर सवालों की बौछार कर दी। क्या हुआ डॉक्टर? मेरी वाइफ तो ठीक है ना? कोई सीरियस प्रॉब्लम तो नहीं है? वो ऐसे अचानक बेहोश कैसे हो गई? रियांश को बीच में ही रोकते हुए डॉक्टर बोली, relax mister Kapoor, don't worry, आपकी वाइफ एकदम ठीक है, उन्हें कुछ नहीं हुआ। इनफैक्ट आपके लिए तो ये गुड न्यूज़ है। डॉक्टर की बात सुन रियांश और परिधि दोनों ही कंफ्यूज में उन्हें देख रहे थे। डॉक्टर अपनी बात आगे बढ़ाते हुए बोली, congratulations mister Kapoor, you are going to be a father. Doctor की बात सुन रियांश तो अपनी जगह पर देसे बर्फ को तरह जम सा गया। उसके कानों में बार बार डॉक्टर की कहीं हुई बातें घूम रही थी। You are going to be a father. उसे तो जैसे अपनी कानों पर भरोसा सही नहीं हो पा रहा था। डॉक्टर ने परिधि को अपना अच्छे से ख्याल रखने का बोला और कुछ मेडिसिन और खाने पीने में हिदायत देकर वो वहां से चली गई। रियांश तो अब तक इस शोक पूरी तरफ से बाहर ही नहीं आ पाया था। तो वहीं परिधि ये न्यूज सुन बहुत खुश थी। उसने धीरे से अपने पेट पर हाथ रखा। उससे याद आता कि सौंदर्य परी ने उसे कहा था कि जब कोई लड़की माँ बनती है तो उसके टमी में उसके बच्चे का छोटा सा अंश आता है, फिर वो समय के साथ धीरे धीरे बड़ा होता जाता है। मतलब मेरा बच्चा मेरे टमी में आ चुका है, फिर को उसमें धीरे धीरे बड़ा होता जाएगा, लेकिन वो कब तक बड़ा हो जाएगा और कब मैं उसके साथ खेलूंगी। परिधि अपने ही मन में ये सब सोच रही थी कि उसने ये सवाल रियांश से पूछने का सोचा, लेकिन जैसे ही उसने अपनी नजरें अपने सामने की तो उसे वहां कोई नजर नहीं आया। जहां थोड़ी देर पहले रियांश खड़ा था अब वो वहां नहीं था। अब ये कहाँ चले गए? परिधि ने खुद से ही कहा और बेड से उठ खड़ी हुई और रियांश को ढूंढते ढूंढते टेरेस की ओर बढ़ गई। रात हो चुकी थी। शिमला में मौसम काफी सुहाना था, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। वहीं रियांश टेरेस पर खड़ा होकर पहाड़ों को दूर से देख रहा था। उसने आज white T shirt with jeans की black jacket and black jeans पहनी थी। उसने अपने दोनों हाथ रेलिंग से टिकाए हुए थे। उसके दिल की धड़कनें तेज चल रही थी। उसके चेहरे पर एक बड़ी सी स्माइल थी जो जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो कितना खुश था वो उसके चेहरे से साफ समझ आ रहा था। वो थोड़ी तेज सांसें ले रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी उसके चेहरे की वो मुस्कान और भी बढ़ती जा रही थी। उसे देखकर ऐसा लग रहा था मानो वो किसी बात पर भरोसा ना कर पा रहा हो।
तभी परिधि टेरेस पर आ गई और रियांश को वहां अकेले मन ही मन मुस्कुराते देख वो समझ गई और धीरे से जाकर उसे पीछे से ही हक कर लेती है। जैसे ही रियांश को परिधि का स्पर्श अपने सीने से लिप्त हुए महसूस होता है तो वो भी अपने हाथ उसके हाथों पर रख देता है। परिधि ने भी आज व्हाइट चूड़ीदार और उसके ऊपर पिंक स्वेटर पहना हुआ था। रियांश धीरे से उसे उसके हाथ पकड़कर अपने सामने लता है और उसके चेहरे को अपनी हथेलियों में थाम लेता है। परिधि शर्माते हुए अपनी नजरें नीचे कर लेती है। रियांश उसकी ओर देखते हुए बड़े प्यार से बोला, जान, लुक एट मी। रियांश के कहने पर भी परिधि की हिम्मत नहीं हो पाती कि वो उसकी आंखों में देखे, इसीलिए वो अभी भी अपनी नजरें नीचे किए हुए ही खड़ी थी। रियांश उसको अपनी बात ना मानते हुए देख फिर एक बार प्यार से अपनी बात रिपीट करते हुए बोला, जान, मैंने कहा मेरी तरफ देखो। लेकिन फिर भी परिधि कोई रिस्पॉन्स नहीं देती तो रियांश को गुस्सा आ जाता है। लेकिन वो अपना गुस्सा उसे दिखाकर डराना नहीं चाहता था, इसीलिए अपने आप को कंट्रोल करता है और इस बार अपनी कड़क और रोबदार आवाज में उसे वार्न करते हुए बोला, जान, अगर तुमने मेरी ओर नहीं देखा तो। कहते हुए रियांश अपना चेहरा परिधि के करीब ले जाकर उसके कान को किस करते हुए धीरे से लेकिन अपनी सिडेक्टिव वॉइस में बोला, तो मैं तुम्हें पूरी रात सोने नहीं दूंगा। और तुम ये बात बहुत अच्छे से जानती हो कि जब मैं बेड पर तुम्हारे साथ होता हूं तो मैं किसी भूखे भेड़िए से कम नहीं होता हूं, इसीलिए तो तुम मुझे बीस्ट कहती हो ना। कहते हुए रियांश ने परिधि के कान को बाइट कर लिया और उससे थोड़ा सा दूर हट गया। रियांश के उसके कान को बाइट करते ही परिधि की हल्की सी आह निकल गई। लेकिन वो ये बात बहुत अच्छे से जानती थी कि रियांश जो कहता था वो उसे पूरा करने की ताकत भी रखता था और फिलहाल वो इस जानवर को उकसाने की हिम्मत नहीं कर सकती थी, वरना ये उसी के लिए भारी पड़ता। वो फाइनली अपनी पलकें उठाकर रियांश की ओर देखती है। रियांश तो बस उसके खूबसूरत चेहरे और आंखों में ही कहीं खो गया था। उसने बेख्याली में ही उसके चेहरे को थाम लिया और उसकी ओर झुकते हुए अपने सख्त और ठंडे होंठ उसके नर्म मुलायम होंठों पर रख दिए और उन्हें प्यार से धीरे धीरे चूमने लगा। परिधि भी उसे रोकना नहीं चाहती थी तो वो भी उसका साथ देने लगी। धीरे धीरे उनकी ये सॉफ्ट किस पैशनेट किस में बदल गई और दोनों एक दूसरे को पागलों की तरह किस करने लगे। सिर्फ पंद्रह मिनट ही हुए होंगे उनकी किस को कि तभी रियांश का फोन रिंग करने लगा। रियांश ने पहले तो उसे इग्नोर किया और परिधि को वैसे ही किस करता रहा, लेकिन जब उसका फोन बार बार बजने लगा तो वो इरिटेट हो गया और ना चाहते हुए भी उसे परिधि से दूर हटना पड़ा। रियांश ने अपना फोन उठाने से पहले परिधि को वहां से नीचे उनके कमरे में जाने को कहा, क्योंकि बाहर बहुत ज्यादा ठंड थी और उसे डर था कि कहीं उसकी तबीयत खराब ना हो जाए। परिधि ने भी इस बात पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं उठाया और नीचे चली गई। उसके जाने के बाद रियांश ने अपना फोन बाहर निकाला जिस पर केविन का नाम शो हो रहा था। उसने तुरंत कॉल रिसीव किया।
दूसरी तरफ से केविन की नाराजगी भरी आवाज आई, कहाँ है भाई तू आजकल? लगभग एक महीना हो चुका है तुझे शिमला गए हुए, लेकिन उसके बाद तो जैसे तू हम सबको भूल ही गया। ना फोन, ना कोई मैसेज, और अगर हम तुझे बात करने की कोशिश करें तो तेरा फोन कभी तो लगता नहीं है, और अगर किस्मत से लग भी जाए तो जवाब आप उसे उठाने का कष्ट ही नहीं करते, ऐसा क्यों? केविन के एक के बाद एक सवाल जवाब ने रियांश को परेशान कर दिया था, लेकिन को फिलहाल केविन सारा सच नहीं बताना चाहता था, बल्कि एक साथ सबको सरप्राइज देना चाहता था। इसीलिए उसने उसके सवालों को टालते हुए कहा, अरे ऐसा कुछ नहीं है यार, तू तो जानता है ना कि यहाँ कोई प्रॉपर्टी खरीदनी इतनी आसान नहीं है, बस इसके चक्कर में ही इतना बिजी हो गया कि तुम सबसे बात करने का मौका ही नहीं मिला। खैर छोड़ ये सब बातें, जाने दे, मुझे तुझे और घरवालों को एक बहुत बड़ी गुड न्यूज देनी है। रियांश की गुड न्यूज देने वाली बात पर केविन गैस करते हुए बोला, कहीं तूने वहां कोई प्रॉपर्टी तो नहीं खरीद ली ना, जिसके लिए तू वहां गया था? केविन की बात पर रियांश इनकार करते हुए बोला, अरे नहीं यार, बात वो नहीं है, बल्कि उससे भी बड़ी वाली गुड न्यूज है मेरे पास, जिसे सुनने के बाद तू खुशी के मारे उछल ही पड़ेगा। केविन रियांश की बात सुन सोच में पड़ गया। भला ऐसी कौन सी बात थी जिसके लिए रियांश इतना खुश और एक्साइटेड था? वो अपनी सोच से बाहर आते हुए इम्पेशंस होकर बोला, ऐसा भी क्या हो गया जो तू इतना खुश है? अब ज्यादा सस्पेंस क्रिएट मत कर और बता बात क्या है। रियांश केविन को इतना इम्पेशंस और एक्साइटेड होते हुए देखकर खुशी से लगभग झूमते हुए बोला, Kevin, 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 you have no idea कि आज मुझे कितनी बड़ी खुशखबरी मिली है। मुझसे ये खुशी संभाले नहीं संभली जा रही है यार, मुझे यकीन ही नहीं हो रहा इस बात पर कि मैं। रियांश इसके आगे केविन से कुछ बोल पाता उससे पहले ही उसके फोन का नेटवर्क जा चुका था। केविन और रियांश दोनों ही फोन पर हेलो हेलो करते रह गए, लेकिन उनकी बात अधूरी ही रह गई। डेमिट यार, इस फोन के नेटवर्क को भी अभी जाना था, मुझे केविन को इतनी इंपॉर्टेंट बात बतानी थी। रियांश फ्रस्ट्रेट होकर अपने आप से ही बड़बड़ाता है। लेकिन कोई बात नहीं, अब जल्दी तो मुझे मुंबई वापस जाना ही है, तो मैं अब उसे भी सबके साथ ही ये सरप्राइज दूंगा, रियांश ने मन ही मन में सोचा। वहीं केविन ये जानने को बेकरार था कि रियांश उसे और घरवालों को कौन सी गुड न्यूज देना चाहता था, लेकिन उनकी बात अधूरी ही रह गई, तो उसने उसके वापस आने का वेट करने का डिसीजन लिया और दोबारा उसे कॉल करके परेशान नहीं किया। वहीं रियांश जब कमरे में लौटा तो परिधि आईने के सामने खड़ी होकर अपने पेट पर हाथ रखे हुए अपने आप को तो कभी सपने पेट को देख रही थी। रियांश आज बहुत खुश था, इसीलिए वो परिधि के पास गया और उसे पीछे से टाइटली हग कर लिया और अपनी चिन को उसके शोल्डर पर टिका दिया।
तुम इसे मिरर के सामने क्या देख रही थी? रियांश ने परिधि को मिरर में देखते हुए उससे सवाल किया, जिस पर परिधि बच्ची की तरह बनाते हुए बोली, अरे मैं तो ये देख रही थी कि मेरे इत्तू से टमी में भला हमारा बेबी कैसे बड़ा होगा और वो कब और कैसे मेरे टमी से बाहर आएगा जब मैं उसके साथ खेल पाऊंगी। रियांश बेचारा स्पिचलेस रह गया, वो कैसे इस बुद्धू लड़की को समझता। उसने उसे अपनी तरफ घुमाया और प्यार से उसके पेट पर हाथ रखकर परिधि को समझाते हुए बोला, जब इसका सही समय आएगा तब हमारा बेबी तुम्हारे टमी में बड़ा भी होगा और वक्त आने पर वो इस दुनिया में भी कदम रखेगा, लेकिन तब तक के लिए तुम्हें अपना बहुत ध्यान रखना होगा, क्योंकि अब तुम अकेली नहीं हो, तुम्हारे अंदर हमारे प्यार की निशानी यानी हमारा बच्चा भी है। तो प्रॉमिस करो कि तुम हमारे बच्चे को कुछ नहीं होने दोगी और उसका और अपना पूरा ख्याल रखोगी। रितंध ने अपना हाथ आगे बढ़ाकर परिधि से पूछा, जिस पर परिधि ने भी उसके हाथ पर अपना हाथ रख उससे वादा किया कि वो अपने से ज्यादा अपने बच्चे का ख्याल रखेगी। रियांश ये बात सुनकर थोड़ा रिलैक्स तो हुआ, लेकिन वो फिर भी अपने बच्चे को लेकर कोई लापरवाही नहीं बरतना चाहता था। उसी लाइट उसने सोचा कि वो परिधि को एक सेकंड के लिए भी अपने आप से दूर नहीं करेगा और उसका अच्छे से ख्याल रखेगा। रियांश ने परिधि का हाथ पकड़ा और उसे बेड के पास ले जाकर आराम से उसे बेड पर बिठा दिया और लॉकर रूम से एक वेलवेट का बॉक्स लेकर वापस परिधि के पास आ गया और उस बॉक्स को परिधि की तरफ बढ़ा दिया। ये क्या है? परिधि ने एक्साइटेड होकर बॉक्स को देखते हुए पूछा और झट से वो बॉक्स लेकर उसे खोलने लगी। उसमें एक सिंपल लेकिन बहुत ही खूबसूरत ब्रेसलेट था जिसमें चार स्टॉर्स लटक रहे थे। मैं आपको बता दूं कि ये वही ब्रेसलेट है जो परिधि प्रेजेंट टाइम में पहने हुई थी। परिधि उसे देख खुश हो गई। रियांश उसकी स्माइल देखते हुए बोला, तुम्हें ये गिफ्ट पसंद आया? हाँ बहुत, ये बहुत ही खूबसूरत है, परिधि ने झट से जवाब दिया और रियांश को बोला को वो उसे ये ब्रेसलेट खुश अपने हाथों से पहनाए। रियांश ने भी उसकी बात मानते हुए उसे वो ब्रेसलेट पहना दिया और उसके हाथ को अपने हाथ में लेकर उस ब्रेसलेट को देखते हुए बोला, मैंने ये ब्रेसलेट खुद डिजाइन किया था सिर्फ तुम्हारे लिए। वैसे तो मैं इससे तुम्हें तब देना चाहता था जब तुम मेरी फैमिली से मिलो, लेकिन आज तुमने जो मुझे खुशी दी है, इतनी बड़ी गुड न्यूज दी है कि मैं अपने आप को रोक ही नहीं पाया। But thank you so much Pari, thank you मेरी लाइफ में आने के लिए, thank you मुझ जैसे गुस्सैल और एरोगेंट इंसान को झेलने के लिए।
और उससे भी बड़ा वाला thank you मुझे इस दुनिया की सबसे बड़ी खुशी देने के लिए, एक पिता बनने की खुशी। Thank you thank you thank you so much chapter Pari. बोलते हुए रियांश की आंखें नम हो गई, लेकिन उसने अपने आप को संभाला लिया और परिधि को अपनी बाहों ने भर लिया। वो आज खुश तो बहुत था, लेकिन पता नहीं क्यों उसे बार बार वो बाहर कोहरे वाला इंसिडेंस याद आ रहा था कि कैसे परिधि का हाथ उसके हाथ से छूट गया था। ये याद आते ही उसका दिल किसी अनहोनी के डर से घबरा उठता था। क्या ये सिर्फ रियांश के मन का वहम था या फिर सच में कुछ ऐसा होने वाला था जिसका अंदेशा पहले ही रियांश के दिल को हो चुका था। टू बी कंटिन्यूड चैप्टर 94 रानी परी का परिधि को जबरदस्ती अपने साथ ले जाना दिल। रियांश को पता नहीं, लेकिन मन ही मन एक डर सता रहा था। लेकिन उसने इस चीज को परिधि के सामने शो नहीं होने दिया और एक टाइट हक के बाद वो उससे अलग हुआ और प्यार से उसके बालों को सहलाते हुए उसके कान के बेहद करीब होकर अपनी अट्रैक्टिव वॉइस में बोला, वैसे तो मेरा मन तुम्हें जी भरकर प्यार करने को कर रहा है, लेकिन मैं तुम्हारी प्रेगनेंसी के टाइम कोई रिस्क नहीं लेना चाहता और ना ही ये चाहता हूं कि मेरी वजह से तुम्हें या हमारे बच्चे को कोई भी तकलीफ पहुंचे, इसीलिए मैंने अपने मन को समझा लिया। रियांश ने एक आह भरते हुए कहा, जिस पर परिधि मुंह दबाकर हंसने लगी। लेकिन तभी उसे कुछ याद आया और वो अपने बेड पर आलती पालती मारकर बैठ गई और एक्साइटेड होकर रियांश से पूछा, वैसे हमें लड़का होगा या लड़की? रियांश ने धीरे से परिधि के सर पर चपत लगाई और बोला, इससे क्या फर्क पड़ता है, मेरे लिए तो दोनों ही बराबर होंगे, लेकिन सच कहूं तो मुझे एक प्यारी बिल्कुल तुम्हारे जैसी गुड़िया की तरह दिखने वाली बेटी चाहिए, जिसे मैं बिल्कुल किसी प्रिंसेस की तरह रखूंगा, उसे बहुत सारा प्यार दूंगा। परिधि खुशी से बोली, सच्ची? लेकिन हम उसका नाम क्या रखेंगे? हम हम उसका नाम, हाँ हम उसका नाम तुम्हारे नाम से मिलता जुलता रखेंगे, जैसे कि परी। हाँ अगर हमारी बेटी हुई तो हम उसका परी रखेंगे, रियांश ने अच्छे से सोचने के बाद कहा, जिस पर परिधि भी सहमत हो गई। लेकिन फिर अचानक कुछ सोचते हुए वो बोली, लेकिन अगर हमें लड़का हुआ तो? फिर कुछ सोचते हुए, तो हम उसका नाम आपके नाम से कुछ मिलता जुलता रखेंगे, परिधि ने एक्साइटेड होकर कहा। रियांश कुछ सोचते हुए बोला, हाँ ये आइडिया सही है, अगर हमें कोई बेटी हुई तो हम उसका नाम परी रखेंगे और अगर बेटा हुआ तो हम उसका नाम, हाँ तो हम उसका नाम रेहान रखेंगे। ऐसे ही दोनों अपने बच्चे के बारे बातें करते करते सो गए। आधी रात में दो परछाई रियांश के विला के बाहर नजर आए। उनमें से एक ने चुटकी बजाए। उसके चुटकी बजाते ही उस जगह को गार्ड कर रहे गार्ड्स अचानक ही बेहोश होकर जमीन पर गिरने लगे।
वो दोनों परछाई विला के सिक्योरिटी सिस्टम को ब्रेक करके अंदर चली गई। अंदर जाते ही उसी परछाई ने फिर से अपने हाथ को हवा में घुमाया और हवा में एक गोला सा बना गया। वो गोला आगे आगे जाने लगा और वो दोनों परछाइयां उस गोले को फॉलो करने लगी। तभी रियांश जो अपने मास्टर बेडरूम में परिधि को अपनी बाहों में लेकर से रहा था, उसकी नींद खुल गई। उसकी नींद वैसे भी हमेशा कच्ची ही रहती थी और जरा सी हुई आहट से भी वो जाग जाता था। उसे पता नहीं ऐसा लगा जैसे किसी ने उधर विला में घुसने को कोशिश की हो। रियांश ने परिधि को आराम से सोनी वहां से अलग किया और बेड से उठने को ही था कि परिधि की भी नींद खुल गई। आप इतनी रात को कहाँ जा रहे हो? परिधि ने बड़ी मुश्किल से अपनी आंखें खोलते हुए नींद भारी आवाज में रियांश से पूछा, जिस पर रियांश उसके बालों को सहलाते हुए बोला, कुछ नहीं, मुझे बस ऐसा लगा जैसे किसी ने हमारे घर का डोर खोला हो, मैं बस वहीं चेक करने जा रहा था। ये सुन परिधि की भी नींद पूरी तरह से खुल गई और थोड़ा परेशान होते हुए बोली, तो आप क्यों जा रहे हो? आप बाहर खड़े गार्ड को अपने मशीन के डिब्बे, फोन से कॉल करके भी तो पूछ सकते हो ना? परिधि की बात रियांश को सही लगी तो उसने तुरंत अपने फोन से सिक्योरिटी गार्ड को कॉल लगाया, लेकिन उसने कॉल रिसीव ही नहीं किया। रियांश ने एक दो बार और ट्राई किया, लेकिन कोई फोन नहीं उठा रहा था। अब रियांश को कंफर्म हो गया कि कुछ तो गड़बड़ जरूर हुई है, वरना कोई भी गार्ड उसका कॉल रिसीव ना करे ये तो पॉसिबल ही नहीं था। रियांश ने अपने लॉकर रूम से अपनी गन बाहर निकाली और परिधि को वहीं रुकने का बोला अपने रूम के डोर की ओर बढ़ गया, लेकिन परिधि को रियांश की फिक्र थी तो वो भी उसके पीछे पीछे चलने लगी। रियांश ने जब परिधि को अपने पीछे आते हुए देखा तो वो थोड़ा पीछे की ओर देखते हुए परिधि को वहीं रुकने को बोलते वक्त जैसे ही अपने रूम का डोर ओपन किया कि अचानक ही वो किसी हवा के झोंके की तरह उड़ते हुए सीधे अपने बेड पर औंधे मुंह जा गिरा। उसका हाथ जिसमें उसने गन पकड़ी हुई थी वो हाथ साइड टेबल लैंप के किनारे पे जा लगा, जिससे उसके हाथ से गन छूटकर नीचे गिर गई और उसके हाथ से खून भी निकलने लगा। ये सब इतनी अचानक हुआ कि रियांश और परिधि को कुछ पता ही नहीं चला, लेकिन जब परिधि ने रियांश को इस तरह देखा तो उसका दिल उसके लिए तड़प उठा। रियांश शिश, परिधि जोर से चिल्लाई और उसकी तरफ भागी और रियांश को उठाते हुए बोली, आप आप ठीक तो हो ना? बोलते बोलते उसकी आंखों से झरझर आंसू बह रहे थे। रियांश ने जैसे ही अपने उस हाथ को थोड़ा ऊपर की ओर उठाया जिस पर अभी अभी उसे चोट लगी थी, वो हाथ परिधि के माथे पर जा लगा और उसके हाथ से बह रहे खून से अनजाने में ही परिधि की मांग भर गई, लेकिन इसका अंदाजा दोनों में से किसी को भी नहीं हुआ।
परिधि रियांश को उठन में उसकी हेल्प कर रही थी, लेकिन अजीब बात तो ये थी कि वो अपनी जगह से उठ ही नहीं पा रहा था। परिधि फिर भी कोशिश करती रही लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। रियांश खुद इस चीज से हैरान था, यहाँ तक कि वो अपने मुंह से कुछ बोल तक नहीं पा रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये उसके साथ हो क्या रहा है, ऐसी कौन सी शक्ति है जिससे वो भी नहीं लड़ पा रहा। तभी कोई परिधि को उसकी बाह से पकड़कर रियांश से दूर कर देता है। ये देख परिधि डर तो गई थी लेकिन रियांश की ऐसी हालत देखकर उससे भी कहीं ज्यादा गुस्से में आ चुकी थी और जैसे ही वो पीछे पलटकर उस इंसान से गुस्से में कुछ बोलने ही वाली थी कि उस शख्स का चेहरा देखकर वो बुरी तरफ शॉक रह गई। परिधि अपनी अटकती हुई आवाज में बोली, माँ, माँ, आप या यहाँ। जी हाँ, ये परछाइयाँ किसी और की नहीं बल्कि रानी परी और सौंदर्य परी की थी, जो परिधि को वापस ले जाने के लिए यहाँ आई थी। दरअसल एक दिन जब रियांश परिधि को शॉपिंग करने बाहर के गया था, जब अनजाने में ही सौंदर्य परी ने परिधि को रियांश के साथ देख लिया था और उसे समझते देर नहीं लगी कि शालू ने उससे झूठ बोला था। सौंदर्य परी ने जैसे तैसे करके परिधि और रियांश के एक दूसरे से रिश्ते के बारे में पता लगा लिया था, लेकिन वो परिधि के मामले में खुद कोई डिसीजन नहीं ले सकती थी। इसीलिए उसने रानी परी को धरती लोक पर बुलाने का फैसला किया और अपने पहने पेंडेंट, जो कि उसे रानी परी ने ही ऐसी किसी इमरजेंसी के लिए दिया था, उसने उसका यूज करते हुए रानी परी को धरती लोक पर बुला लिया और उन्हें परिधि की शादी के बारे में बता दिया। ये सुन रानी परी गुस्से से मानो पागल ही हो गई। उन्हें वैसे भी इंसानों पर भरोसा नहीं था और उन्हें लगा कि रियांश भी उन्हीं लोगों की तरह था जो लड़कियों को बस अपना खिलौना समझता है और उन्हीं लिए वो अपनी बेटी को एक और भी सेकंड रिटर्न के पास नहीं रहने देना चाहती थी, इसीलिए वो उसे अपने साथ ले जाने के लिए यहाँ आई थी। कोष्टक। रानी परी ने अपनी सख्त आवाज में कहा, हाँ मैं, तुम्हें क्या लगा कि तुम अपनी माँ से इतना कुछ छुपा कर रखोगी और मुझे पता भी नहीं चलेगा? खैर मुझे इन सब के बारे में और कोई बात नहीं करनी, तुम्हें मेरे साथ हमारी दुनिया में लौटना होगा, बस चलो मेरे साथ। कहते हुए रानी परी परिधि को उसकी कोहनी से पकड़ते हुए के जाने ने लगी। परिधि ने रितंश की ओर देखा जो उसे और रानी परी को हैरानी से देखे जा रहा था, लेकिन वो और कुछ कर भी नहीं सकता था। परिधि ने उसे ऐसे देखते ही अपनी माँ के साथ जाने से मना कर दिया, मुझे आपके साथ कहीं नहीं जाना, मुझे मेरे पति के पास रहना है, मुझे रियांश के पास रहना है, माँ मुझे छोड़िए, मुझे जाने दीजिए। परिधि अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करती रही, लेकिन रानी परी ने उसे नहीं छोड़ा और उसे वहां से ले जाने ने लगी। लेकिन परिधि रियांश को छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। ये सब सौंदर्य परी अपनी आंखों से होता हुआ देख रही थी।
और उससे परिधि और रियांश की इस हालत को देखकर गिल्टी भी फील हो रहा था, क्योंकि उसके हिसाब से आज परिधि और रियांश के साथ जो कुछ भी हो रहा था उसकी वजह कहीं ना कहीं वो ही थी। लेकिन वो भी क्या ही करती, परिधि बस उसकी एक जिम्मेदारी थी। लेकिन बेटी तो वो रानी परी की थी ना, तो उन्हें उसके बारे में कुछ ना बताना उनके साथ गद्दारी करने जैसा होता, इसीलिए उसे उन्हें सब कुछ बताना पड़ा। लेकिन वो दोनों ये नहीं जानती थी कि परिधि माँ बनने वाली है। वो बस रोए जा रही थी, उसके आंसू मानो थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। वो बार बार अपनी का से अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश कर रही थी और अपने सामने बेड पर औंधे मुंह पड़े रियांश से मदद मांग रही थी। उसे बार बार उठने को कह रही थी, लेकिन रियांश बस लाचारी से अपनी अधखुली आंखों से उसे देखे जा रहा था। तभी रानी परी परिधि को अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रही थी। वो उसका हाथ लगभग खींचते हुए ले जाने लगती है। परिधि बार बार उससे भीख मांग रही थी कि वो उसे रियांश के पास जाने दे, लेकिन जैसे रानी परी का दिल मानो पत्थर का हो गया था, उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था। रियांश परिधि को उस कदर रोते हुए और अपने से दूर जाते हुए नहीं देख सकता था, इसीलिए वो उठने की कोशिश करता है, लेकिन वो फिर भी उठ ही नहीं पा रहा था। वो आज अपने आप को बहुत हेल्पलेस महसूस कर पा रहा था। रानी परी परिधि को वैसे ही घसीटते हुए उसे रियांश से दूर ले जाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी परिधि के अंदर अचानक ही बहुत ज्यादा गुस्सा भर जाता है और वो रोते हुए जोर से चिल्लाती है, रियांश शश। उसके रियांश के नाम को जोर से पुकारने की वजह से जो रियांश बेहोश होने की कगार पर था, वो अपनी आंखें खोलकर परिधि को देखता है। परिधि की बॉडी से अचानक ही तेज रोशनी निकलने लगी थी और रानी परी को ना चाहते हुए भी परिधि के हाथ को छोड़ना पड़ा, क्योंकि वो जानती थी कि परिधि की शक्तियां बाकी पारियों से अधिक थी और बेशक फिलहाल उसकी शक्तियां उसके पास नहीं है, लेकिन जब भी उसका दिल बुरी तरह दुखेगा और उसे हद से ज्यादा गुस्सा आने लगेगा तो उसके अंदर छिपी हुई उसकी शक्तियां अपने आप ही बाहर आने लगेगी और यही अभी हो रहा था। परिधि की बॉडी से इतनी तेज रोशनी निकलते देख वो तो शॉक्ड ही रह गया था। क्या ऐसा हो सकता है कि परिधि भी एक नॉर्मल इंसान की तरह ना होकर कोई और ही है? रियांश थे सब सोच ही रहा था कि तभी रानी परी ने अपनी शक्तियों से परिधि को बेहोश कर दिया और रियांश की आंखों के सामने से ही वो परिधि को अपने साथ ले गई। रियांश बस बेबस नजरों से अपनी परिधि को अपने आप से दूर जाता हुआ देख रहा था। उसकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे, लेकिन फिलहाल वो इतना लाचार था कि वो अपनी परिधि को अपने पास रोक तक नहीं पा रहा था और वो भी वही बेड पर बेहोश हो गया। To be continued.
Chapter 95 flash back and. अगली सुबह जब रियांश होश में आया तो अपने हाथ को बेड पर इधर से उधर फेरते हुए कुछ टटोलने लगा। लेकिन जब उसे अपने पास कोई नहीं मिला तो उसने अपनी आंखें धीरे धीरे खोली और सीधे बेड पर पलट गया और बेड की लेफ्ट साइड की ओर देखा, लेकिन उसे वहां परिधि नजर नहीं आई जैसे आमतौर पर रोज नजर आती थी। वो उठकर बैठ गया और परिधि का नाम चिल्लाने लगा, लेकिन जब उसे परिधि की ओर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया तभी उसे धीरे धीरे कल रात क्या हुआ था वो सब एक एक करके किसी फिल्म की तरह उसकी आंखों के सामने घूमने लगा। जैसे जैसे उसे वो सब याद आ रहा था वैसे वैसे उसके दिल में एक दर्द सा उठ रहा था। उसे ऐसे लगा रहा था जैसे कोई धीरे धीरे उसके दिल में हजारों सुइयां चुभो रहा हो। वो अपने दिल में उठ रहे इस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। रियांश की आंखें लाल होने लगी, उसकी आंखें भर आई थी। वो बेचैन हो उठा। वो तुरंत बेड से उतरकर अपने बालों में अपनी उंगलियों को उलझाकर यहां से वहां चक्कर लगाते हुए खुद से ही बड़बड़ाते हुए बोला, नहीं नहीं नहीं, परी, परिधि मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। मैं मैं कैसे रहूंगा उसके बिना? मैं तो अपनी लाइफ उसके बिना इमेजिन तक नहीं कर सकता, तो कैसे रह पाऊंगा उसके बगैर? और और हमारा हमारा बच्चा। बच्चे को याद करते ही रियांश को वो सारी बातें याद आने लगती है। वो सारी प्लानिंग्स जो उसने और परिधि ने मिलकर अपने बच्चे के आने वाले फ्यूचर के लिए प्लान की थी, वो सब याद आते ही रियांश अचानक ही निढाल होकर फर्श पर घुटनों के बल बैठ गया और उसने अपनी पूरी ताकत से परिधि का नाम पुकारा। उसकी चीख में इतना दर्द था, इतनी तकलीफ थी, इतनी तड़प थी अपनी परिधि और अपने बच्चे को खोने की, कि जिसे शायद शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता था। उसकी आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। उसे आज ऐसा लग रहा था जैसे कि किसी ने बेरहमी से उसके सीने से उसके दिल को निकाल फेंका हो। रियांश थोड़ी देर ऐसे ही फर्श पर बैठा रहा और जब वो थोड़ा नॉर्मल हुआ तब जाकर वो कुछ सोचने समझने के काबिल हुआ और उसे याद आया कि जब परिधि की मां उसे अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रही थी तब अचानक ही परिधि के अंदर से एक तेज रोशनी निकलने लगी थी और जब वो डोर के पास गया था तब भी उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने उसे बिना हाथ लगाए ही हवा में उछाल दिया हो। ये याद आते ही रियांश फिर से खुद से बड़बड़ाया, मतलब परिधि कोई आम इंसान नहीं है और ना ही उसकी माँ कोई आम इंसान है, तो फिर वो कौन थी? चाहे जो भी हो, लेकिन मुझे कभी भी परिधि के आसपास नेगेटिविटी वाली कोई भी फीलिंग नहीं आई।
लेकिन चाहे जो भी हो, मुझे इन सब बातों से अब कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कोई इंसान है भी कि नहीं। मेरे लिए बस यही मायने रखता है कि वो मेरी है और वो मुझे छोड़कर कहीं नहीं जा सकती। मैं मैं उसे अपने आप से दूर नहीं जाने दूंगा, कभी नहीं। उसे उसे मेरे पास वापस लौटना होगा, चाहे जो हो जाए। मैं उसे ढूंढूंगा और उसे वापस अपने पास लेकर आऊंगा। ऐसे कैसे कोई भी आकर मुझसे मेरी बीवी और मेरे बच्चे को छीन सकता है? मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा। मैं अपनी परिधि को वापस लाकर रहूंगा। रियांश इस वक्त किसी साइको की तरह लग रहा था, जैसे वो परिधि के जाने के गम में मानो पागल हो गया हो। वो कहीं ना कहीं ये बात जानता था कि परिधि अगर कोई नॉर्मल लड़की नहीं है तो उसका उसे ढूंढना इतना आसान नहीं होगा, लेकिन वो फिर भी उसे अपने पास वापस लाना चाहता था, जिसके लिए उसे जो करना पड़े वो करने को तैयार तैयार था। रियांश ने तुरंत अपने फोन से राघव को कॉल किया और उसे सारी बातें बताई, सिवाय इसके कि परिधि कोई नॉर्मल इंसान नहीं है। उसने उसे परिधि को कहीं से भी ढूंढ निकालने को कहा और कॉल कट कर दिया। राघव ने भी रियांश के ऑर्डर को फॉलो करते हुए परिधि को ढूंढने के लिए अपने आदमियों को शिमला में चारों ओर लगा दिए। वहीं रियांश भी घर के अंदर चुप बैठने वालों में से नहीं था। वो भी जल्दी ही रेडी होकर बिना कुछ खाए परिधि को ढूंढने घर से निकल पड़ा। सुबह से दोपहर और दोपहर से रात तक हो गई, लेकिन परिधि का कुछ पता नहीं चला। रियांश और राघव ने अपनी पूरी ताकत लगा दी, लेकिन वो लोग परिधि को नहीं ढूंढ पाए। रियांश जब अपने विला वापस आया तो उसे वो घर खाली खाली सा लगने लगा, लेकिन उससे भी कहीं ज्यादा उसे अपने दिल में एक खालीपन सा महसूस होने लगा था। सुबह से उसने कुछ खाया पिया नहीं था। वो बस पागलों की तरह परिधि को ढूंढ रहा था। उसे अपना कोई होश ही नहीं था। वो अपने घर में ना जाकर सीधा बार काउंटर पर चला गया और परिधि को याद करते हुए ड्रिंक पर ड्रिंक करता रहा। उसने इस हद तक शराब के नशे में अपने आप को डुबो दिया था कि वो अपने पैरों पर खड़े होने की हालत में भी नहीं था। इतने नशे में होने के बावजूद भी वो बार बार परिधि का नाम पुकार रहा था। जब घर के बटलर ने रियांश की ऐसी हालत देखी तो उसने एक गार्ड की मदद से रियांश को उसके मास्टर बेडरूम में पहुंचा दिया। ऐसे ही दो दिन बीत गए, लेकिन परिधि के बारे में किसी को कुछ भी पता नहीं चला और रियांश भी परिधि की याद में शराब के नशे में रहने लगा था। वो अपने खाने पीने पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता था। सुबह सुबह ही परिधि को ढूंढने निकल जाता और रात को जब वो वापस अपने विला में आता तो सीधा बार काउंटर पर जाकर शराब पीने लगता।
ऐसे ही एक दिन जब वो सोकर उठा तो उसका सर बहुत तेज दर्द करने लगा था। शायद रात में उसने कुछ ज्यादा ही ड्रिंक कर ली थी। वो फ्रेश हो गया और ब्रेकफास्ट के नाम उसने सिर्फ एक ब्रेड बटर खाया और वापस अपने रूम में अपनी जैकेट लेने चला गया। वो जैसे ही अपनी जैकेट लेकर कमरे से बाहर जाने वाला था कि तभी उसकी नज़र एक ड्रॉ पर गई। उसके पैर अपने आप ही उस ओर बढ़ गए और उसने जाकर उस ड्रॉ को खोला। उसमें एक बहुत ही खूबसूरत सा बॉक्स रखा हुआ था, जिस पर स्टोन्स लगे हुए थे। रियांश ने धीरे से उसे खोला, उसमें एक बहुत ही खूबसूरत मंगलसूत्र था, जो कि एक कस्टम मेड था। वो सिर्फ कहने के लिए मंगलसूत्र था, जबकि कोई भी उसे अगर देखता तो वो उसे किसी पेंडेंट की तरह ही लगता, जिसमें सिंपल सी दो चेन जुड़ी हुई थी और उनके बीच में एक हॉट शेप का पिंक स्टोन लगा हुआ था, जिसे अगर बहुत ही ध्यान से देखा जाए तो ही किसी को पता चल सकता है कि उस पिंक स्टोन के अंदर रियांश के नाम और सरनेम का फर्स्ट लेटर लिखा हुआ था, आर के। रियांश ने ये मंगलसूत्र सिर्फ और सिर्फ परिधि के लिए स्पेशली बनवाया था। उनकी कोर्ट मैरिज के बावजूद भी कभी रियांश ने ना तो परिधि की मांग भरी थी और ना ही उसे मंगलसूत्र पहनाया था, और वो भी इसलिए क्योंकि परिधि एक ग्रैंड वेडिंग चाहती थी और उसने भी यही सोचा कि वो पूरे रीति रिवाज के साथ परिधि की मांग में अपने नाम का सिंदूर और मंगलसूत्र पहनाएगा, इसीलिए उसने उस मंगलसूत्र को संभाल कर रख दिया था। लेकिन आज इस मंगलसूत्र को देखते ही रियांश को परिधि से किया हुआ वादा याद आ गया और फिर से परिधि की यदि में खो गया और बार काउंटर पर जाकर ड्रिंक करने लगा। उसने सिर्फ आधे घंटे के अंदर अंदर सात से आठ शराब की बोतल खत्म कर ली। रियांश अपनी जगह पर से उठा और कार की चाबी लेकर जैसे तैसे करके पार्किंग एरिया में आया। तभी उसे उसके गार्ड ने रोक लिया, क्योंकि रियांश काफी नशे में था और उस हाल में उसका यूं कार ड्राइव करना किसी भी एंगल से सेफ नहीं था। लेकिन रियांश भला कहाँ किसी की सुनने वाला था। वो फिर भी अपनी कार खुद ड्राइव करके शिमला की सड़कों पर निकल गया। रियांश कुछ दूर गया ही था कि नशे में होने की वजह से उसने अपनी कार से अपना कंट्रोल खो दिया और उसकी कार जाकर एक पेड़ से बहुत बुरी तरह टकरा गई और उसका एक्सीडेंट हो गया। वहीं रियांश के पीछे ही उसके बॉडीगार्ड भी उसका पीछा कर रहे थे क्योंकि वो काफी नशे में था। जब बॉडीगार्ड ने अपने बॉस जा इतना भयानक एक्सीडेंट होते हुए देखा तो उन्होंने जैसे तैसे करके रियांश को उस कार से बाहर निकाल लिया और उसे जल्दी ही हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया। रियांश के बारे में जैसे ही कपूर फैमिली, केविन और क्रिश को पता चला वो तुरंत शिमला आ गए, जहां एक तरफ रियांश का इलाज चल रहा था तो वहीं दूसरी ओर केविन ये पता लगाने ने झूठ गया कि यहाँ रितंत के साथ हुआ क्या। लेकिन इतने सोर्सेज इस्तेमाल करने के बावजूद भी वो रियांश के बारे में ज़्यादा कोई इंफॉर्मेशन नहीं निकाल पाया।
बस इसके कि वो यहाँ अपने लिए एक विला खरीदने आया था, और उस शहर में ही उसने किसी लड़की की जान बचाई और उसके बाद वो उसी के घर में रहने लगी। लेकिन वो लड़की को थी, कहाँ से आई थी, यहाँ तक कि उसका नाम तक वो लोग पता नहीं लगा पाए थे। और वो इसलिए क्योंकि राघव ने पहले ही परिधि से जुड़े सारे सबूत मिटा दिए थे, और ये सब उसने रियांश के कहने पर ही किया था, ताकि उसका कोई भी दुश्मन उसकी कमजोरी यानी उसकी वाइफ की तरफ आंख उठाकर भी ना देख पाए। कपूर फैमिली रियांश को अपने साथ मुंबई ले गई, और जब उसे होश आया तो वो अपनी याददाश्त खो चुका था। उसे ना तो परिधि याद थी और ना ही अपना होने वाला बच्चा। वो शिमला से जुड़ी सारी यादें भूल चुका था। तो वहीं राघव भी शिमला शहर छोड़कर किसी और सिटी में सेटल हो चुका था, क्योंकि रियांश ने पहले ही उसे परिधि से जुड़ी कोई भी बात किसी को भी बताने के लिए मना किया था। तो जाहिर सी बात है कि वो केविन को भी उस बारे में नहीं बता सकता था। इसीलिए उसने वो शहर छोड़ना सही समझा और शालू के साथ अपनी एक नई दुनिया बसा ली थी। यहाँ इन सब की जिंदगियां धीरे धीरे समय के साथ ट्रैक पर आ चुकी थी। तो वहीं उन सब से कोसों दूर परी लोक में परिधि अपने कक्ष में किसी जिंदा लाश की तरह पड़ी थी। उसकी आंखें खोली थी, लेकिन ना तो वो कुछ बोल सकती थी, ना कुछ सुन या समझ सकती थी। उस पर रानी परी ने अपनी शक्तियों का इस्तेमाल किया था, जिससे वो बस सांसें ले रही थी, लेकिन उसे किसी भी बात का कोई होश नहीं था। जब रानी परी परिधि को परी लोक वापस के आई तब उसने उन्हें बताया था कि वो मां बनने वाली है, और तब रानी परी का गुस्सा उनके बर्दाश्त से बाहर आ चुका था, और उन्होंने गुस्से में आकर परिधि पर अपनी शक्तियों का इस्तेमाल कर उसे एक जिंदा लाश बना दिया। और अब जब परिधि के बच्चे के जन्म का समय हो गया है, तब भी परिधि बेड पर बेसुध होकर पड़ी है। उसने ऐसे ही अपने बच्चे को जन्म दिया। जब ये बात सौंदर्य परी और बाकी पारियों ने रानी परी को बताया, तो वो परिधि को देखने उसके रूम में गई। जब वो कमरे में पहुंची तो उन्हें किसी छोटे बच्चे की रोने की आवाजें सुनाई दी। उन्होंने ना चाहते हुए भी उस बच्चे को चुप कराने के लिए उसे अपनी गोद में उठा लिया और उसे देखते ही मानो इतने वक्त से जो उनका गुस्सा था वो एक ही पल में गायब हो गया, और वो उस बच्चे के सर पर प्यार से हाथ फेरने लगी। उनकी आंखों से अचानक ही आंसू बह निकले। उन्होंने एक नज़र अपनी बेटी पर डाली जो जिंदा होकर भी किसी लाश की तरह पड़ी थी। किसी चीज की सुधबुध ना होते हुए भी परिधि की आंखों के कोनों से आंसू निकल रहे थे। ये देख रानी परी हैरान रह गई, क्योंकि उन्होंने खुद उस पर अपनी शक्तियों का यूज किया था, जिससे परिधि को कभी भी इस बात को एहसास मात्र भी नहीं होगा कि उसने कभी किसी बच्चे को जन्म दिया था। शायद इसे ही एक माँ की ममता कहते हैं, जहां उसे किसी बात का कोई होश नहीं था, जहां उसे अपने बच्चे तक के बारे में कुछ नहीं पता था, उसके बावजूद भी बिना अपने बच्चे को महसूस किए भी उसका दिल उसके लिए रो रहा था, जो आंसू बनकर उसकी आंखों से बह निकले।
कहीं मैं जो कर रही हूँ अपनी बेटी और उसकी बेटी साथ वो गलत तो नहीं। जहाँ मैं कुछ ऐसा तो नहीं करने जा रही ना जिसका आगे जाकर मुझे पछताने का भी मौका ना मिले। ऐसे ही कई सारे विचार रानी परी के मन में आ रहे थे कि तभी सौंदर्य परी वहां आ गई। उन्होंने एक नज़र परिधि पर फिर रानी पर की गोद में अपनी छोटी छोटी हल्की नीली आंखें इधर से उधर घुमा रही बच्ची पर पड़ी, जो बहुत ही खूबसूरत और किसी डोल की तरह लग रही थी। उसे देखते ही उसके चेहरे पर अपने आप ही एक प्यारी सी मुस्कान उभर आई। लेकिन अचानक कुछ याद आते ही उनका मन खट्टा हो गया और उनका चेहरा उतर गया। वो रानी परी से परेशान होते हुए बोली, रानी परी, क्या आपने इस बारे में फिर से अच्छे से सोच लिया है? रानी परी उसकी बात सुन कुछ डर तक तो चुप रही, फिर अपने मन को कठोर करते हुए बोली, हाँ, मैंने सोच लिया है। ये बच्ची यहाँ हमारे साथ परी लोक में नहीं रह सकती, इसे धरती लोक पर जाना होगा और इसे इसकी मंजिल तक आप ही पहुंचाएंगी, रानी परी ने सौंदर्य परी से अपनी सख्त वॉइस ने कहा, जिस पर ना चाहते हुए भी उसे हाँ बोलना पड़ा। और कुछ वक्त बीत जाने के बाद वो उस बच्ची को लेकर धरती लोक पर जा पहुंची और उसे रियांश के मेंशन के बाहर एक नोट के साथ छोड़ दिया, जिसमें लिखा था कि ये तुम्हारी बेटी है। जब रियांश को उस बच्ची के बारे में अपने गार्ड से पता चला तो वो नोट पढ़कर सोच के पड़ा गया कि उसका बच्चा भला कब पैदा हो गया, लेकिन वो एक मासूम सी बच्ची को वहां अकेला भी नहीं छोड़ सकता था, इसीलिए वो उसे अपने घर में के गया और इस बात को कंफर्म करने के लिए उसने अपना और उस बच्ची का दान टेस्ट करवाया और जब वो बात कंफर्म हो गई तो उसने भी पूरे दिल से उस बच्ची को अपनी बेटी मान लिया और अनजाने में ही उस बच्ची का नाम उसने परी रख दिया। लेकिन उसकी आवाज़ चली गई थी और ये सिर्फ रानी परी की परिधि पर अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करने से हुआ था, क्योंकि जब उन्होंने उस पर अपनी शक्तियों से बेजान करते वक्त उस शक्तियों का असर कहीं ना कहीं उसके अंदर पल रहे बच्चे पर भी पड़ा और परी ने अपनी आवाज़ खो दी, जिसका रानी परी को अंदाजा भी नहीं था। रियांश अपनी बेटी परी के साथ खुश था। उसने अपनी ओर से पूरी कोशिश की थी परी की मां को ढूंढने की, लेकिन वो उसे नहीं ढूंढ पाया। तो उसने उस बात को छोड़ अपनी बच्ची की अच्छे से अच्छी परवरिश करने जा डिसाइड किया। जहां रियांश अपनी याददाश्त खोकर भी अपनी बेटी के साथ खुशी खुशी जी रहा था, तो वहीं परी लोक में भी रानी परी ने परिधि के दिमाग से उसकी धरती लोक से जुड़ी सारे यादें मिटा दी और परिधि अपने पति और अपनी बच्ची के उस दुनिया में होने से अनजान अपनी जिंदगी खुशी खुशी जी रही थी। लेकिन रानी परी के मन में कहीं ना कहीं एक बात का डर था, जिस बारे में वो खुद भी श्योर नहीं थी और जो उन्होंने सौंदर्य परी तक को नहीं बताया था। तो आखिर वो कौन सी बात थी वो तो वही जाने। Flashback and to be continued, chapter 96, धर्म, कर्म और वचन से तुम्हें अपना बना लूंगा।
सॉरी यार गाइस, कल मैं आपको चैप्टर नहीं दे पाए, लेकिन मैं लिखते लिखते कब सो गई मुझे पता ही नहीं चला और तब मैंने सिर्फ आधा ही चैप्टर लिखा था, इसीलिए आज थोड़ा बड़ा चैप्टर अपलोड कर रही हूँ। I hope कि आप मुझसे नाराज नहीं होंगे। Let's start. Present time, Shimla hospital. Riyansh ward में बेहोश पड़ा था, लेकिन जब परिधि ने उससे बातें की तो वो उसकी बातों पर रिएक्ट करने लगा और धीरे धीरे उसे उसके पास्ट की यादें याद आने लगी। रियांश की आंखों की पुतलियां अचानक ही हिलने लगी, जैसे वो बंद आंखों से ही कोई बहुत बुरा सपना देख रहा हो। उसकी सांसें भारी हो चुकी थी और उसकी दिल की धड़कनें मानो बुलेट ट्रेन से भी ज्यादा फास्ट भाग रही थी। उसे धीरे धीरे अपने और परिधि की जिंदगी के बारे में सब कुछ याद आने लगा। कैसे उसने पहली बार परिधि को बच्चों के साथ खेलते हुए देखा था, कैसे वो दोनों पहली बार एक दूसरे के आमने सामने आए थे। उसके बाद वो उसे अपने साथ अपने विला ले गया और परिधि से कोर्ट मैरिज तक कर ली। और जब परिधि प्रेग्नेंट हुई और वो दोनों पेरेंट्स बनने वाले थे, तभी अचानक उसकी मां उनकी खुशहाल शादीशुदा जिंदगी में किसी तूफान की तरह आई और परिधि उसके बच्चे को उससे छीनकर अपने साथ ले गई। जैसे जैसे रियांश को सब कुछ को याद आता गया, वैसे वैसे उसकी सांसें और भारी होती चली गई। और जैसे ही उसके कानों में परिधि की चीख सुनाई दी, वैसे ही उसने परिधि का नाम पुकारते हुए झट से अपनी आंखें खोल दी। वो लंबी लंबी सांसें लेने लगा था, लेकिन फिर भी उसके मुंह से सिर्फ परिधि का नाम ही निकल रहा था। वो बार बार परिधि का नाम बड़बड़ा रहा था और अपने आसपास देखते हुए समझने की कोशिश कर रहा था कि वो फिलहाल कहाँ है। लेकिन तभी उसकी नज़र अपने बेड के पास पड़े स्टूल पर बैठी परिधि पर पड़ी, जो उसके हाथ को किसी पिलो की तरह यूज करते हुए उस पर अपना सर रखकर सो रही थी। उसने कलाई से उसके हाथ को पकड़ा हुआ था। परिधि को देखते ही उसके दिमाग में फिर से अपनी और परिधि की यादें किसी फिल्म की तरह चलने लगी। वो सब वापस याद आते ही उसने अपने दूसरे हाथ को यूज कर अपने मुंह पर लगे ऑक्सीजन मास्क को निकाल दिया और उठने की कोशिश करने लगा। और उसके ऐसे हिलने डुलने की वजह से परिधि की भी नींद खुलने लगी। उसने धीरे से अपना सर ऊपर उठाया और अपनी आंखें मलते हुए देखने की कोशिश करने लगी कि क्या हुआ है। तभी उसकी नज़र रियांश पर पड़ी जो बेड से उठने की कोशिश कर रहा था। ये देख कि रियांश को होश आ गया है, परिधि की रही सही नींद भी उड़नछू हो गई और रियांश को होश में देख वो इतनी खुश हो गई कि लगभग उस स्टूल पर उछल ही पड़ी और अनजाने में ही ऊंची आवाज में बोल पड़ी, आप आपको होश आ गया, आप ठीक हो गए। ये वो लगभग चिल्लाते हुए अपनी जगह से उठी और जाकर रियांश के सीने से जा लगी। उसकी आंखें अचानक ही नाम हो गई।
रियांश ने जब परिधि की खुशी और एक्साइटमेंट से भरी आवाज़ सुनी तो उसने बेड से उठने की कोशिश करनी बंद कर दी, लेकिन उसने ये चीज़ एक्सपेक्ट नहीं की थी कि वो सीधा उसके सीने से आ लगेगी। वो कुछ पल के लिए तो दंग रह गया, लेकिन उतनी ही जल्दी वो संभल भी गया और उसने भी उसकी कमर के चारों ओर अपने हाथ लपेटकर उसे और कसकर अपनी आगोश में ले लिया। रियांश ने परिधि को अपनी बाहों में भरते ही सुकून से अपनी आंखें बंद कर ली। उसे परिधि को गले लगाते हुए ऐसा लग रहा था जैसे कि उसे पूरी दुनिया मिल गई हो। वो लड़की जिससे उसने कभी प्यार किया था, जिसके लिए वो कुछ भी करने को तैयार था और जिसके उसकी जिंदगी से दूर जाने के बाद वो अपनी जिंदगी को भी दाव पर लगाने को तैयार था। किस्मत ने खुद उसे दोबारा उसी लड़की से मिलवाया और उसे उसकी जिंदगी में किसी फरिश्ते की तरह भेज दिया, जिसने उसकी इस बेरंग जिंदगी में वापस अपने प्यार के रंग भर दिए थे। परी, रियांश ने प्यार से परिधि को पुकारा, जिसे सुन परिधि ने धीरे से अपना चेहरा ऊपर की ओर उठाकर रियांश की ओर अपनी आंसू भरी आंखों से देखने लगी। उसे समझ नहीं आया कि रियांश ने उसे परी कहकर क्यों बुलाया, लेकिन उसने उस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और रियांश से अलग होकर बोली, आपको कुछ चाहिए? रियांश ने इशारों में उसे उसकी हेल्प करने को कहा ताकि वो उठकर बैठ सके। परिधि ने उसकी बात समझते हुए उसे ध्यान से सहारा देते हुए बेड से टेक लगाकर अच्छे से बिठाया और जल्दी जल्दी बोली, आप रेस्ट कीजिए, तब तक मैं डॉक्टर को बुलाकर लाती हूँ। इतना कह वो जैसे ही जाने को मुड़ी कि रियांश ने उसका हाथ पकड़ लिया। परिधि ने मुड़ कर रियांश की ओर सवालिया नजरों से देखा, जैसे पूछना चाह रही हो कि क्या हुआ। रियांश जैसे उसका सवाल समझ गया हो, लेकिन उसने उसे कुछ कहा नहीं, बल्कि उसे अपनी तरफ खींचा, जिससे परिधि ऑलमोस्ट रियांश के ऊपर ही जा गिरी। इससे पहले कि परिधि रियांश से कुछ कह पाती, रियांश ने एक हाथ से उसकी की कमर को कसकर पकड़ लिया और अपने दूसरे हाथ से उसकी गर्दन को पीछे की तरफ से पकड़कर अपने होंठ उसके होठों पर रखकर उसे शिद्दत से चूमने लगा। परिधि तो बस आंखें फाड़े उसे देखती ही रह गई। कुछ पल के लिए तो उसका दिमाग पूरी तरफ ब्लैंक हो गया। इस आदमी के अंदर इतनी एनर्जी आती कहाँ से है? एक तो इसने अपने सर पर चोट लगवा ली और हॉस्पिटल में कल से बेहोश पड़ा हुआ है। इसके चक्कर में हम सब घनचक्कर बन गए और इन्हें देखो, बीमार होने के बावजूद भी जनाब को रोमांस सूझ रहा है। परिधि मन ही मन रियांश पर बरस रही थी, लेकिन रियांश को तो जैसे किसी चीज का कोई होश ही नहीं था। वो तो बस परिधि को किस करने में बिजी हो गया था। ऐसा नहीं था कि उसे रियलाइज नहीं था कि वो हॉस्पिटल में एडमिट है, लेकिन उसे फिलहाल किसी चीज की कोई परवाह नहीं थी। वो तो बस अपने दिल को ये भरोसा दिलाना चाहता था कि उसका प्यार, उसकी वाइफ, उसकी परिधि उसके पास है। उसकी किस में उसका डर, उसका दर्द, उसके इमोशंस इन्वॉल्व थे, जो उसकी याददाश्त वापस आते ही वो परिधि के लिए फिल कर रहा था।
रियांश ने परिधि को किस करते हुए अपनी जीभ के ज़रिए परिधि के होंठों को अलग कर उसके मुँह के अंदर अपनी जीभ को एंटर कर दिया और उसके मुँह का स्वाद लेते हुए उसे डीप पैशनेट किस करने लगा। वो उसे तब तक पूरे पैशन के साथ चूमता रहा जब तक कि परिधि की साँसें नहीं उखड़ने लगी और वो उसे उसके कंधे पर अपने छोटे छोटे हाथों से मारते हुए खुद से दूर करने की कोशिश नहीं करने लगी। तब जाकर रियांश को जैसे होश आया और उसने परिधि के होंठों को रिलीज़ कर उसे सीधे अपने गले से लगा लिया। परिधि तेज तेज साँसें ले रही थी और रियांश की बाहों में अपने आप को नॉर्मल करने की कोशिश कर रही थी। तो वहीं रियांश उनकी किस के बाद भी काफ़ी शांत था। उसने अपनी आँखें बंद की हुई थी और अपने चेहरे को परिधि के गर्दन में छुपाकर उसकी खुशबू को अपने अंदर समाते हुए अपने अंदर उठ रहे तूफ़ान को शांत करने की कोशिश कर रहा था। उसके दिमाग में अपने पास्ट और प्रेजेंट में हो चुकी चीज़ें चल रही थी। वो अपने दिमाग को शांत ही नहीं कर पा रहा था। इसीलिए उसे अभी सिर्फ़ परिधि के पास रहना था ताकि वो अपने आप को, अपने दिमाग को शांत कर सके। और सच में ये उस पर असर भी कर रहा था। परिधि का उसके पास रहना, उसकी वो नेचुरल खुशबू अब धीरे धीरे उसे शांत कर रही थी। परिधि अब नॉर्मल हो चुकी थी। और जब उसे रियांश की पकड़ और मज़बूत होती हुई महसूस हुई तो वो उसकी पकड़ से छूटने के लिए झटपटाने लगी। लेकिन रियांश था कि उसे छोड़ने को तैयार ही नहीं था, बल्कि उसकी पकड़ परिधि पर और मज़बूत होती जा रही थी। उसे देख ऐसा लग रहा था जैसे अगर उसने परिधि को अपनी बाहों से आज़ाद कर दिया तो वो उसे फिर से छोड़कर कहीं चली जाएगी। वो अब एक पल के लिए भी परिधि को खुद से दूर नहीं जाने देना चाहता था। परिधि का अब दम घुटने लगा था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे अगर वो अब एक और सेकंड इस तरह रियांश की बाहों में रही तो दम घुटने से ही मर जाएगी। अरे पागल आदमी छोड़ो मुझे, मेरा दम घुट रहा है। ऐसे तो मैं जल्दी जी भगवान जी को प्यारी हो जाऊँगी। अरे छोड़ो। परिधि की आवाज़ सुन रियांश उससे तुरंत अलग हो जाता है। उसके अलग होते ही परिधि अपने सीने पर हाथ रख लंबी लंबी साँसें लेने लगती है। उसे ऐसे देख रियांश परेशान हो गया और उसके चेहरे को अपने हाथों में थामते हुए बोला, क्या हुआ? तुम तुम ठीक तो हो? परिधि खुद को शांत कर रियांश की और नाराज़गी से देखने लगी। रियांश समझ गया तो वो अपनी गलती मानते हुए बोला अच्छा ठीक है, मेरी गलती थी। मुझे ऐसे तुम्हें इतने कसकर गले नहीं लगाना चाहिए था। प्लीज़ अब तो गुस्सा मत हो। परिधि जानती थी कि रियांश अभी बीमार है, इसीलिए वो उससे और बहस नहीं करती और उस पर से उठकर उसे वापस आराम से बेड पर लेटा कर जैसे ही डॉक्टर को बुलाने जाती है कि रियांश वापस से उसका हाथ पकड़ लेता है और उसे भी अपने पास वाली खाली जगह पर लेटने का इशारा करता है।
लेकिन परिधि उसे मना करते हुए बोली, नहीं, मुझे डॉक्टर को बुलाने जाना है। उन्होंने पहले ही कह दिया था कि जब भी आपको होश आए तो सबसे पहले हम उन्हें इन्फॉर्म करें, तो उन्हें बुलाना जरूरी है ना, तो मैं उन्हें बुलाकर लाती हूँ। उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे अभी किसी से मिलने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। डॉक्टर मुझे सुबह आकर चेक कर लेंगे, और वैसे भी अभी सुबह के चार बज रहे हैं, अभी किसी की भी नींद खराब करना सही नहीं, तो तुम भी यहाँ आकर थोड़ी देर रेस्ट कर लो। रियांश ने दोबारा उसे अपने पास आकर लेटने को कहा। परिधि ने इस बार उसकी बात को नहीं टाला, उसे भी उसकी बात सही लगी। वैसे भी रियांश दिखने में बिल्कुल नॉर्मल लग रहा था और केविन भी वेटिंग एरिया में बैठे बैठे ही सो गया था, इस चक्कर में उसकी भी नींद डिस्टर्ब होती। परिधि घूमकर बेड के दूसरी साइड आई और रियांश के बगल में आकर लेट गई। रियांश ने तुरंत उसे अपनी बाहों में खींच लिया और उसके सर को अपनी चेस्ट पर रख दिया। परिधि ने हल्का सा अपना चेहरा ऊपर की ओर उठाया और वो रियांश से कुछ कहने के लिए अपना मुंह खोलने ही वाली थी कि रियांश ने अपनी सर्द आवाज में कहा, सो जाओ। परिधि ने डर के मारे अपनी आंखें तुरंत बंद कर दी। रियांश ने उसके सर को प्यार से सहलाना शुरू कर दिया। परिधि को रियांश के उसके बालों को सहलाना हमेशा से ही पसंद था। रियांश के उसके सर को सहलाते ही जल्द ही उसे गहरी नींद आ गई। लेकिन रियांश की आंखों में नींद का एक कतरा तक नहीं था। वो बस प्यार से एक टक परिधि के मासूम से चेहरे को देख रहा था। उसने डिसाइड कर लिया था कि वो अपनी याददाश्त वापस आने की बात किसी को भी नहीं बताएगा, और जब तक वो परिधि का सच नहीं जाना जाता तब तक वो परिधि से भी उन दोनों के पास्ट के बारे में कुछ नहीं बताएगा। लेकिन इन सब से भी इम्पोर्टेंट डिसीजन रियांश ने लिया था, जिसे वो जल्द से जल्द पूरा करने जा मन बना चुका था। परिधि को प्यार से देखते देखते उसकी आंखें भी कब बंद हो गई उसे भी पता नहीं चला और वो भी परिधि को अपनी बाहों में ही भरकर सो गया। अगली सुबह डॉक्टर ने आकर रियांश के कुछ टेस्ट किए और उनकी रिपोर्ट भी नॉर्मल थी, इसीलिए रियांश भी वहां अब एक पल के लिए भी नहीं रुकना चाहता था। उसने डॉक्टर से अपने डिस्चार्ज होने की बात कही। रियांश की मेडिकल रिपोर्ट्स और उसकी हेल्थ कंडीशन को देखते हुए उन्होंने उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज दे दिया। केविन ने रियांश के डिस्चार्ज होने की बात फोन करके घर के बाकी लोगों को भी कह दी और वो तीनों हॉस्पिटल से निकलकर रिजॉर्ट के लिए निकल गए। रिजॉर्ट पहुंचने के बाद किसी ने भी रियांश को ज्यादा डिस्टर्ब ना करते हुए उसे उसके कमरे में रेस्ट करने भेज दिया, लेकिन रियांश को कहीं और जाना था, इसीलिए वो अपने रूम में जाकर फ्रेश हो गया और फिर बिना किसी को कुछ भी बताए घर से बाहर निकल गया। रियांश की कार सीधे जाकर उसके विला के पास आकर रुकी, उसी विला के आगे जहां वो पांच साल पहले परिधि के साथ कुछ वक्त तक रहा था।
रियांश अपनी कार से बाहर निकला और अपने विला के अंदर चला गया। वहां अब कोई नहीं रहता था, बस एक केयर टेकर था जो हर रोज आकर उस विला की साफ सफाई का काम कर दिया करता था। उसे राघव ने ही पांच साल पहले रियांश के वहां से चले जाने के बाद हायर किया था, इसीलिए घर में धूल मिट्टी का नामो निशान तक नहीं था। रियांश अपने घर को देखते हुए अपनी पिछली यादों में चला गया। वो हर के याद जो उसकी यहाँ परिधि से जुड़ी हुई थी, वो एक एक करके उसे याद करने लगा। रियांश पूरे घर को देखते हुए वहां रखी हर एक चीज को छूते हुए आगे बढ़ रहा था। फाइनली वो सीढ़ियों से होते हुए अपने मास्टर बेडरूम तक पहुंच गया। अपने कमरे जा डोर ओपन कर अंदर जाते ही उसकी नज़र सबसे पहले बेड के ठीक पीछे की दीवार पर एक बड़ी सी फोटो फ्रेम टंगी हुई थी, जिसमें वो और परिधि थे, जिसमें रियांश परिधि में पूरी तरह खोया हुआ था और वो शर्माती हुई परिधि जिसने अपनी नजरें झुकाई हुई थी उसके बालों की लट को उसके कान के पीछे कर रहा था। और इसी सिन को फोटोग्राफर ने अपने कैमरे में कैप्चर कर लिया था। वो सिन उस फोटोग्राफ में इतना खूबसूरत दिख रहा था कि रियांश ने उसी फोटो को बड़ा बनाकर उसे अपने बेड के पीछे वाली दीवार पर लगवा दिया था, जिससे अगर कोई भी उनके कमरे में एंटर करे तो सबसे पहले उसे उनकी वो फोटो दिखे। रियांश ने उस फोटो के पास जाकर उस पर प्यार से अपना हाथ फिराया। उस दिन को याद करते ही उसकी आंखें नम हो गई, लेकिन उसने जल्द ही अपने इमोशंस पर कंट्रोल कर लिया और अपने कमरे में रखी एक एक चीज को ध्यान से देखने लगा। और कभी कभी तो उसे छू भी लेता। तभी उसकी नज़र उस ड्रॉर पर गई जहां उसने पहले परिधि के लिए लिया हुआ मंगलसूत्र रखा था, लेकिन उसे याद कि उसने बाद में उसे लॉकर रूम में रख दिया था। रियांश ने जल्दी से लॉकर रूम में अपना पासवर्ड डाला और जैसे ही उसकी आंखें दूसरे लोग के लिए स्कैन हुई और मैच होते ही वो लॉकर खुल गया। रियांश ने सबसे पहले उसने रखा अपना और परिधि का मैरिज सर्टिफिकेट निकाला, उसे एक बार देखने बाद उस वेलवेट के बॉक्स को निकाला और उन दोनों को लेकर वो वापस उसी तस्वीर के सामने आकर खड़ा हो गया। रियांश ने दोबारा अपने मैरिज सर्टिफिकेट को देखा, फिर परिधि की फोटो की तरफ देखते हुए बोला, हम दोनों की शादी इस कागज के टुकड़े पर सिर्फ एक साइन कर देने मात्र भर से हुई थी। शायद इसीलिए शादी के पाँच साल हो जाने के बाद भी मुझे आज तक अपनी शक्तियां नहीं मिली। बोलते हुए रियांश ने वेलवेट बॉक्स को खोलकर उसमें से उस मंगलसूत्र को अपने हाथ में लिया और अपनी बात आगे जारी रखते हुए बोला, क्योंकि मैंने तुम्हें लीगली री अपनी वाइफ बना लिया था, लेकिन धर्म, कर्म और वचन से तुम्हें अपनी पत्नी नहीं बना सका, या यूं कहूं कि मुझे मौका ही नहीं मिला कि मैं तुमसे पूरे रीति रिवाज के साथ शादी कर सकूं।
कहते हुए रियांश की आंखों में निराशा साफ झलक रही थी। वो कहीं ना कहीं उस चीज के लिए अपने आप को दोषी मान रहा था, क्योंकि अगर उसने पहले ही परिधि से पूरे रस्मों रिवाज के साथ शादी की होती तो उसे भी अपनी सुपर नेचुरल पावर्स तभी ही मिल जाती और वो अपनी शक्तियों के जरिए परिधि को अपने आप से दूर जाने से रोक सकता था। लेकिन उसकी एक लापरवाही ने उसे और परिधि को एक दूसरे से पाँच साल अलग रहना पड़ा, जिसके लिए वो शायद अपने आप को कभी माफ नहीं कर पाएगा। रियांश ने एक लंबी गहरी सांस ली और अपने आप को शांत करते हुए खुद से ही फड़ा किया कि वो अब और ज्यादा देर नहीं करेगा और जल्द से जल्द परिधि से पूरे रीति रिवाज के साथ शादी कर उसे धर्म, कर्म और वचन से हमेशा हमेशा के लिए अपना बना लेगा। उसने तुरंत किसी को कॉल किया। Hello to be continued. Chapter 97 Mumbai वापसी। रियांश जब रिजॉर्ट वापस लौटा तो वहां का माहौल काफी गर्म था। दादाजी और परी को छोड़ो, बाकी लोग वहां हॉल में बैठे थे और रियांश के अंदर आते ही वो सब उसे घूर घूर कर देखने लगे थे। रियांश ने उन सब की नजरों को इग्नोर कर जैसे ही अपने कमरे में जाने की कोशिश की कि तभी अनीता जी ने उसे रोकते हुए उसके सामने आकर गुस्से कहा, कहाँ गया था तू? तुझे पता है ना कि तुझे अभी रेस्ट करने की जरूरत है, फिर भी तू बिना किसी को कुछ बताए बाहर कैसे चला गया? रियांश चिढ़ते हुए बोला, मोम प्लीज, मुझे कुछ काम था बस इसीलिए थोड़ी देर के लिए बाहर गया था। लेकिन आप ऐसे रिएक्ट क्यों कर रहे हो जैसे कि मैं कोई छोटा बच्चा हूं जिसे हर जगह जाने के लिए किसी को बताकर या उसकी परमिशन लेकर जाना होगा। मैं अब बच्चा नहीं रहा मोम, मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूं। बिल्कुल सही तो कह रहा है रियांश, अनु, अनीता, उत्कर्ष जी ने उन माँ बेटे की बहस के बीच में ही कूदते हुए कहा। वैसे भी उन्हें अक्सर अपने बेटे से काफी जलन महसूस होती थी। जब भी वो उनसे ज्यादा रियांश की साइड लेती या उसकी ज्यादा केयर करती तो उन्हें मन ही मन अपने ही बेटे से जलन होती थी। लेकिन बेचारे सीधे सीधे अपनी बीवी के मुंह पर कहने की हिम्मत नहीं कर सकते थे, वरना उन्हें घर निकला तो नहीं लेकिन हाँ बेडरूम निकाला जरूर मिल जाता। वो अपनी बात आगे बढ़ाते हुए बोले, रियांश अब कोई छोटा बच्चा नहीं रहा जिसे हम गाइड करते रहे। वो खुद अब अपनी लाइफ के डिसीजन लेने के लिए केपेबल है। उसे अब हमारे किसी भी सजेशन की जरूरत नहीं है। लेकिन तुम खामखा अपने लाडले की ही चिंता करती फिरती हो। हम तो जैसे तुम्हें कहीं नजर ही नहीं आते। आखिरी लाइन उत्कर्ष जी ने चिढ़ते हुए खुद से ही धीमी आवाज में कही थी, लेकिन वहां रियांश को डांट पड़ते वक्त इतनी शांति पसरी हुई थी कि अगर एक सुई भी गिरती तो उसकी आवाज भी क्लियरली सबको सुनाई दे पड़ती। तो भला उत्कर्ष जी की बात कैसे किसी को सुनाई नहीं पड़ती। अनीता जी और परिधि को छोड़ वहां खड़े बाकी के लोगों को उत्कर्ष जी की बात अच्छे से समझ में आ रही थी, लेकिन सिर्फ उन दोनों को ही समझ में कुछ नहीं आया।
जिस पर अनीत जी ने तुरंत उत्कर्ष जी को घूरते हुए उनसे कंफ्यूज होकर सवाल पूछा, आपका कहना का क्या मतलब है कि मुझे सिर्फ अपने बेटे की पड़ी है, किसी और की नहीं? भला मुझे अपने बेटे के अलावा किसी और की परवाह करने की क्या जरूरत है? अपनी बीवी की बात सुन उत्कर्ष जी का तो मुंह ही लटक गया। उनसे तो अब कुछ बोलते ही नहीं बन रहा था। वहीं उनकी ऐसी विचारों वाली शक्ल देखकर वहां खड़े केविन, रूही, क्रिश और नील को हंसी आ रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो लोग वहां सीरियस एक्सप्रेशन लिए खड़े रहे। उनके अंदर भी इतनी हिम्मत नहीं थी जो वे लोग उत्कर्ष जी पर हंसे। रियांश ने एक नज़र अपने डेट की ओर देखा, वो उन्हें सहानुभूति से देख रहा था। फिर उसने अपने सर पर बंधी पट्टी को अपनी एक उंगली से सहलाते हुए अपनी मोम से बोला, मोम, अगर आपका मुझे डांटना हो गया हो तो अब आप सब अपनी अपनी पैकिंग करना शुरू कर दीजिए। हमें आज शाम को ही मुंबई के लिए निकलना होगा। रियांश की बात सुन एक पल के लिए सब हैरान रह गए, लेकिन जल्दी ही नॉर्मल होते ही किसी ने भी इस बात पर विरोध नहीं किया। वैसे भी उनका वहां रुकने कोई इरादा कभी था है नहीं, वो तो रियांश की वजह से उन्हें शिमला आने के लिए हामी भरने पड़ी, क्योंकि उनके हिसाब से अभी भी रियांश की याददाश्त वापस नहीं आई थी और उन्हें अभी भी ये डर सता रहा था कि कहीं रियांश का यहाँ और ज्यादा रुकना उसके लिए खतरा ना बन जाए। इसीलिए कपूर फैमिली ने उसकी बात को बिना किसी ऑब्जेक्शन के मान लिया। रही बात नील और परिधि की, तो उन दोनों को भी इस बात से कोई परेशानी नहीं थी। सबने एक साथ बैठकर लंच किया और अपने अपने कमरे में जाकर पैकिंग करने लगे। रियांश की पैकिंग का जिम्मा रियांश ने परिधि को सौंप दिया और खुद बेड पर लेटकर थोड़ी देर के लिए सो गया। शाम होते ही सब हवाई अड्डे पर जा पहुंचे और अपने प्राइवेट प्लेन से मुंबई के लिए रवाना हुए। जब सब ओल्ड कपूर विला पहुंचे तो रात हो चुकी थी। किसी का कुछ भी खाने मन नहीं था, क्योंकि उन्होंने प्लेन में कुछ ना कुछ तो खा पी लिया था। ऊपर से सब काफी थक भी चुके थे। वो सब सीधे अपने अपने कमरे में चले गए। परिधि की गोद में भी परी पहले ही गहरी नींद में सो चुकी थी। वो उसे लेकर उसके कमरे में चली गई और बिना उसकी नींद डिस्टर्ब किए परिधि ने सावधानी बरते हुए परी के कपड़े चेंज कर लिए और उसे उसकी नाइट ड्रेस पहनाकर उसे अच्छे से कंबल ओढ़ा दिया और प्यार से उसके माथे को चूम कर एक डिम लाइट ऑन करके कमरे से बाहर जाने के लिए जैसे ही वो मुड़ी उसे दरवाजे से सटकर खड़ा हुआ रियांश दिखाई दिया, जो कि अपने होंठों पर एक छोटी सी स्माइल लिए उसे ही देखे जा रहा था। ये कुछ ऐसा था कि कोई आशिक अपनी प्रेमिका को चुपके चुपके से देख रहा हो। परिधि उसे अचानक अपने सामने देख थोड़ा डर गई थी, लेकिन वो जल्दी ही नॉर्मल भी हो गई और उसके पास जाकर धीमी लेकिन मासूमियत से बोली, आपने तो एक पल के लिए मुझे डरा ही दिया था। खैर आप ये छोड़िए और ये बताइए कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं और आपने अपनी दवाई ली? रियांश ने अपनी गर्दन ना में हिलाई और कमरे के अंदर आ गया। परिधि उसकी ना सुन चीड़ गई और उसे घूरने लगी।
वहीं रियांश ने अपनी लिटिल प्रिंसेस को प्यार से देखते हुए उसके गाल को सहलाया और अपने मन में बोला, I know बच्चा, आपको भी हमेशा अपनी मोम की कमी महसूस होती थी, लेकिन आपको कभी कोई पसंद ही नहीं आया जो आपकी मम्मा बनने के लायक हो। लेकिन आपने अनजाने में ही उसे मनहु मन अपनी मोम बनाने का डिसीजन ले लिया जो एक्चुअल में आपकी ही मोम है। आप अब तक अपने मोम के प्यार के लिए तड़पे हो बच्चा, लेकिन अब और नहीं। I promise आने वाले इन तीन दिनों के अंदर अंदर परिधि आपकी मोम बन जाएगी। शायद वो खुद भी आपके इस दुनिया में होने के वजूद से बेखबर है, इसीलिए वो ना तो मुझे और ना ही आपको पहचान रही है। बट don't worry, उसे बहुत जल्द सब कुछ याद आ जाएगा। उसके बाद हम तीनों एक हैप्पी फैमिली की तरफ एक साथ रहेंगे। रियांश ने परी के फोरहेड पर किस किया और परिधि का हाथ पकड़कर परी के कमरे से बाहर निकलकर अपने कमरे में चला गया। अरे आप ये क्या कर रहे हैं? मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हैं? मेरा कमरा ये नहीं है, मेरा रूम तो आपके कमरे के दो कमरे के बाद का है। परिधि अपना हाथ छुड़ाते हुए रियांश से बोल ही रही थी कि तब तक रियांश उसे अपने कमरे में ले आया और रूम का लॉक भी लगा दिया। इतना चिल्ला क्यों रही हो? एक तो वैसे ही मेरा सर दर्द कर रहा है, ऊपर से तुम हो कि अपनी बकबक बंद करने का नाम ही नहीं लेती। और वैसे भी तुम्हारे लिए ये पहली बार तो नहीं है ना जब तुम मेरे साथ एक रूम और एक बेड शेयर करने वाली हो। तो अब बिना किसी बहस के चुपचाप आकर सो जाओ और कमरे से बाहर जाने का ख्याल तो मन में लाना ही मन, because बिना पासवर्ड के तो वो खुलने से रहा। इतना कहकर रियांश ने अपनी आदत के अनुसार अपनी टी शर्ट उतार कर सोफे पर फेंक दी और अपने बेड पर आराम से लेट गया। लेकिन सर में हल्का हल्का दर्द होने की वजह से उसे नींद नहीं आ रही थी। वहीं परिधि ने जब रियांश के मुंह से ये सुना कि उसका सर दर्द कर रहा है, तो उसे उसके बाद से रियांश की कहीं हुई कोई भी बात सुनाई ही नहीं दी। उसे तो बस रियांश की ही फिक्र सता रही थी। उसे याद था कि शिमला हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने से कुछ वक्त पहले ही एक नर्स ने रियांश की ड्रेसिंग की थी, जिसे उसने अच्छे से देखा था। परिधि ने जल्दी से एक ड्रॉ में से फर्स्ट एड बॉक्स निकाला और रियांश को उठकर बैठने को कहा। रियांश उसके हाथ में फर्स्ट एड बॉक्स देखकर समझ गया कि परिधि क्या करना चाहती है। उसने उसे नहीं रोका और उसकी बात मानते हुए उठकर बैठ गया। परिधि ने रियांश की ड्रेसिंग कर दी और उसे उसकी दवाई भी दे दी और आकर बेड पर रियांश के पास लेट गई। रियांश ने उसे तुरंत अपनी बाहों में भर लिया। परिधि ने एक नज़र रियांश को देखा जो अपनी आंखें बंद किए हुए था। उसने अपना मुंह बना लिया और ना चाहते हुए भी रियांश की चेस्ट पर अपना सर रख अपनी आंखें बंद कर दी।
लेकिन कुछ देर बाद अचानक ही उसे मैरी आंटी की कही हुई बात याद आ गई और उसने वापस से अपना सर ऊपर की ओर उठाया और रियांश से बोली, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। टू बी कंटिन्यूड चैप्टर 98 परी का एडमिशन। परिधि ने रियांश की ड्रेसिंग कर दी और उसे उसकी दवाई भी दे दी और आकर बेड पर रियांश के पास लेट गई। रियांश ने उसे तुरंत अपनी बाहों में भर लिया। परिधि ने एक नज़र रियांश को देखा जो अपनी आंखें बंद किए हुए था। उसने अपना मुंह बना लिया और ना चाहते हुए भी रियांश की चेस्ट पर अपना सर रख अपनी आंखें बंद कर दी। लेकिन कुछ देर बाद अचानक ही उसे मैरी आंटी की कही हुई बात याद आ गई और उसने वापस से अपना सर ऊपर की ओर उठाया और रियांश से बोली, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। हाँ बोलो, रियांश ने बिना अपनी आंखें खोले कहा। जिस पर परिधि थोड़ा हिचकिचाते हुए बोली, वो वो एक्चुअली कुछ दिन पहले मैरी आंटी ने मुझसे परी के बारे में बात की थी। उन्हें लगता है कि, मतलब मुझे भी यही लगता है हमें अब परी को स्कूल पढ़ने के लिए भेजना चाहिए। परी का नाम सुनते ही रियांश ने अपनी आंखें खोल दी थी, लेकिन उससे परिधि से कुछ कहा नहीं बल्कि उसकी बात को ध्यान से सुनने लगा। परिधि अपनी बात आगे बढ़ाते हुए बोली, वो कब तक घर पर रहकर ही अपनी पढ़ाई करेगी? ऊपर से वो कहीं बाहर भी नहीं जाती और ना ही उसका यहाँ कोई दोस्त है। वो बस अपनी पढ़ाई और अपने खिलौनों के साथ खेलती रहती है। अगर वो घर से बाहर निकलेगी, बाकी बच्चों की तरह स्कूल जाएगी, तो उसे भी बाकी बच्चों की तरह वहां नई नई चीजें सीखने को मिलेगी और उसके नए नए दोस्त भी बनेंगे। और क्या पता उसके अंदर जो कॉन्फिडेंस की कमी है, वो स्कूल जाकर दूसरे लोगों से मिलकर दूर हो जाए। हम, मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ, लेकिन तुम जानती हो ना कि परी, रियांश कहते कहते रुक गया। परिधि उसके यूं बोलते वक्त अचानक रुकने की वजह समझ गई। वो कहते कहते इसीलिए रुक गया क्योंकि कि वो अपने मुंह से ये नहीं कह पाया कि उसकी बेटी बोल नहीं सकती। परिधि इतने दिनों में रियांश को इतना तो समझ गई थी कि रियांश दूसरों के सामने अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग को कभी अपने चेहरे के एक्सप्रेशन थ्रू जाहिर नहीं होने देता था। लेकिन अगर बात परी की हो तो उसके इमोशंस, उसकी फीलिंग्स अपने आप उसके चेहरे पर नजर आने लगती थी। इससे पहले कि परिधि रियांश से कुछ कहती, रियांश अपनी बात को पूरी करते हुए आगे बोला, मैं भी बाकी आम पेरेंट्स की तरह चाहता हूं कि मेरी बेटी भी मुझे डैड या पापा कहकर बुलाए। वो भी बाकी बच्चों की तरह हर एक एक्टिविटीज में बेस्ट हो। उसके अंदर भी लोगों को फेस करने की हिम्मत हो। वो लोगों से डरे नहीं बल्कि उनका डटकर सामना करे। पर मैं ये सब बस अपने ख्यालों में इमेजिन कर सकता हूँ, लेकिन ऐसा कुछ रियलिटी होगा इसके चांसेस बहुत कम है। रियांश ने अपने तरफ से बेस्ट से बेस्ट डॉक्टर से कांटेक्ट किया था, लेकिन उनमें से कोई भी परी के ना बोलने की पीछे की वजह को नहीं समझ पाया।
उनकी रिपोर्ट की मुताबिक परी भी बाकी बच्चों की ही तरफ बिल्कुल नॉर्मल थी, लेकिन उसके बावजूद भी क्यों अपने मुंह से कुछ बोल नहीं पाती, इसका रीजन दुनिया का बेस्ट से बेस्ट डॉक्टर भी पता नहीं लगा पाया, जिससे रियांश की बच्ची कुची उम्मीद भी टूट गई। लेकिन अब जब उसे परिधि और अपने पास्ट के बारे में सब कुछ याद आ चुका है तो पता नहीं क्यों लेकिन उसे ऐसा लग रहा है कि परी के ना बोलने के पीछे की वजह कहीं ना कहीं परिधि से जुड़ी हुई है। रियांश ये सब सोच ही रहा था कि उसे अपने कानों में परिधि की आवाज़ सुनाई दी। लेकिन हम कोशिश तो कर सकते हैं ना, परिधि ने एक और बार रियांश को समझते हुए कहा, जिस पर रियांश ने कुछ सोचकर हाँ में गर्दन हिला दी। ठीक है, हम एक काम करते हैं, पहले तुम परी को स्कूल जाने ये लिए कन्विंस करो, अगर वो मान जाती है तो हम जल्द से जल्द उसका एडमिशन यहाँ के सबसे बेस्ट स्कूल में करवा देंगे, लेकिन अगर वो इसके लिए नहीं मानी तो फिलहाल हम उसे फोर्स भी नहीं करेंगे। It's that clear? परिधि को रियांश की बात सही लगी तो वो मान गई और वापस से रियांश की चेस्ट पर अपने सर को अच्छे से एडजस्ट करके अपनी आंखें बंद कर ली। रियांश ने भी अपनी पकड़ परिधि पर मजबूत कर ली और मन में उठ रहे सवालों को झटक दिया। उसने प्यार से परिधि के चेहरे को देखा और उसके फहद पर प्यार से किस कर दिया, फिर अपनी आंखें बंद करके वो भी सो गया। केविन के कमरे में केविन अपने बेड पर बार बार करवटें बदल रहा था। वो सोने की कोशिश तो कर रहा था लेकिन उसे नींद ही नहीं आ रही थी। उसके दिमाग में बस रूही ही छाई हुई थी। उससे ये बात बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि उन दोनों के बहस के बाद से रूही ने एक बार भी उससे बात नहीं की और ऊपर से वो उसे बार बार इग्नोर कर रही थी। उसका उसे इस तरफ इग्नोर करना केविन के अब बर्दाश्त से बाहर होता जा रहा था। ऊपर से रूही और नीली की नज़दीकियां जो दिन ब दिन और बढ़ती जा रही थी और जिसके चलते वो उसे एक नज़र देखती तक नहीं, जिससे केविन को और गुस्सा आ जाता था। लेकिन उसके बावजूद भी उसने शिमला ट्रिप पर अपने आप को संभाला लिया, क्योंकि वो वहां किसी भी तरह का कोई तमाशा नहीं करना चाहता था। लेकिन अब उसे जल्द से जल्द इस बात का कोई न कोई तोड़ तो निकालना ही होगा, ताकि नील और रूही एक दूसरे से जितना हो सके उतना दूर रहे। केविन जो अपने बेड पर इधर से उधर करवटें बदलते हुए ये सब सोच रहा था कि तभी उसे कुछ याद आया। अचानक उसकी आंखों में चमक आ गई और वो झट से उठकर बैठ गया और एक्साइटमेंट में खुद को ही डांटते हुए बोला, मैं भी ना इतनी इंपॉर्टेंट बात कैसे भूल गया। जब रूही इंडिया आने वाली थी तब रियांश ने मुझसे कहा था कि उसे थोड़े टाइम के लिए मेरे साथ मेरी कंपनी में काम करके बिजनेस की बारीक से बारीक चीजें सीखनी होगी। मतलब अब उसे कल से ही मेरा ऑफिस ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि वो किसी की बात माने या ना माने लेकिन रियांश की बात को वो कभी नहीं टालेगी। बोलते वक्त केविन की आंखें खुशी से चमक उठी।
कुछ सोचते हुए उसने अपने साइड टेबल से अपना फोन उठाया और अपने फोन के वॉलपेपर पर लगी रूही की फोटो को देखा और उस फोटो पर उसने प्यार से हाथ फेरते हुए एक डेविल स्माइल देते हुए बोला, सो मिसेज रूही केविन मेहरा, आपने मुझे यानी अपने हस्बैंड को इग्नोर करके बहुत बड़ी गलती कर दी। अब गलती आपने की है तो पनिशमेंट भी तो आपको मिलनी ही चाहिए ना। कल तुम्हारा मेरे ऑफिस में पहला दिन होगा एंड I promise तुम्हारा ये दिन मैं हमेशा के लिए एक यादगार दिन बना दूंगा। जस्ट वेट एंड वॉच। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं तुमसे गुस्सा नहीं हूं, मैं तुमसे अब भी उतना ही गुस्सा हूं। तुम्हें इस चीज की पनिशमेंट तो मिलकर ही रहेगी। आखिरकार तुमने मुझे केविन मेहरा को जो इग्नोर करने की हिम्मत की है, अब मैं भी देखता हूं कि तुम मुझसे कैसे दूर भागती हो। केविन डेविल स्माइल देते हुए खुद से बोला और अपने अपने फोन को उसकी जगह पर रखकर वापस से बेड पर लेटकर सुकून से अपनी आंखें बंद कर दी। उसे बस अब कल के दिन का इंतजार था। वहीं रूही के कमरे में रूही ने अपने जरूरी डॉक्यूमेंट्स अच्छे से एक फाइल में एडजस्ट कर लिए। उसे कल से केविन का ऑफिस जो ज्वाइन करना था, इसीलिए वो अपने इंटरव्यू की तैयारी कर रही थी। बेशक वो कपूर खानदान की बेटी, रियांश कपूर की छोटी बहन और केविन की लीगल वाइफ थी, लेकिन उसके बावजूद भी उसने हमेशा लो प्रोफाइल मेंटेन की हुई थी और उसी वजह से बस गिने चुने लोग ही ये जानते थे कि वो कपूर खानदान और रियांश कपूर की बहन थी। और रही बात केविन के वाइफ होने की, तो इसके बारे में तो उसने कभी किसी को कुछ बताया ही नहीं और ना ही केविन ने दुनिया के सामने उसे अपनी वाइफ के तौर पर लोगों से इंट्रोड्यूस करवाया। इसी वजह से लोगों के लिए वो भी बस एक आम लड़की से ज़्यादा कुछ नहीं थी और उसे भी बाकी लोगों की तरह किसी ऑफिस में जॉब करने के लिए इंटरव्यू देना होगा और उसे पास भी करना होगा। रूही अपनी तरफ से अपने पहले जॉब इंटरव्यू में कोई भी कमी नहीं रहने देना चाहती थी, इसीलिए वो उसकी प्रिपरेशन रात में ही कर लेना चाहती थी ताकि सुबह कोई प्रॉब्लम ना हो और ना ही उससे अपने कोई भी डॉक्यूमेंट घर पर ही छूट जाए। जब उसे लगा कि उसने अपनी सारी चीजें अच्छे से रख ली है तो वो निश्चिंत होकर अपने बेड पर लेटते ही सो गई। अगली सुबह परिधि उठकर शावर लेने के बाद रेडी होकर सीधे परी के कमरे में चली गई। उसने उसे उठाया और रेडी करके उसके बाल बांधने लगी और थोड़ी देर की हिचकिचाहट के बाद वो बोली, परी क्या आप स्कूल जाना चाहते हो? परी ये सुनते ही डर गई और परिधि की तरफ मुड़कर उसे हैरानी और घबराहट में देखने लगी। परिधि उसकी आंखों में घबराहट को भांप गई और उसने उसे प्यार से अपने सीने से लगा लिया और उसके बालों पर प्यार से अपने हाथ फिराने लगी। परी ने भी अपने छोटे छोटे हाथों से उसे कमर से पकड़ लिया।
परिधि और परी दोनों को ही एक दूसरे को बाहों में सुकून मिल रहा था। परी अब सच में परिधि को अपनी माँ समझ बैठी थी और यही कुछ हाल परिधि का भी था। उसे भी इतने दिनों में एक बार भी ऐसा फील नहीं हुआ कि परी उसकी बेटी नहीं है। वो जब भी परी के पास होती तो उसे उससे एक अपनेपन का एहसास होता था, जैसे उससे उसका कोई नाता हो। जब परिधि को लगा कि परी अब पहले से बेटर है तो उसने उसे धीरे से अपने आप से अलग किया और उसके प्यारे से चेहरे को अपने हाथों में भरकर उसे प्यार से समझाते हुए बोली, बेटा, आप स्कूल के नाम पर इतना क्यों डर रहे हो? वो एक स्कूल ही तो है और वहां आपको न्यू न्यू फ्रेंड्स बनाने का मौका भी मिलेगा। आप वहां न्यू न्यू एक्टिविटीज भी सीखोगे और वहां और भी बहुत सी चीजें होंगी जो आप वहां सीख सकते हो। आप जिस तरह घर पर पढ़कर भी हर क्वेश्चन के आंसर आसानी से सॉल्व कर देते हो, चाहे वो क्वेश्चन साइंस से रिलेटेड हो या फिर किसी मेथड्स की प्रॉब्लम, आप बहुत ही इजली उसे सॉल्व कर लेते हो बच्चा, फिर आपको भला किसी से डरने की क्या जरूर है। मुझे आप पर पूरा भरोसा है कि आप अपनी इंटेलिजेंट और कैपेबिलिटी से उन सब का मुंह बंद कर देंगी जो आपको चिढ़ाते हैं, आपको बुली करते हैं। परी बड़े गौर से परिधि की बातें सुन और समझ रही थी। वो अपने उम्र के बच्चों से कहीं ज्यादा इंटेलिजेंट और शांत नेचर की थी। वो उन बच्चों में से नहीं थी जो अपनी बात मनवाने के लिए रोना धोना शुरू कर देते या किसी बात की जिद पकड़ लेते। वो भी थोड़ी जिद्दी जरूरी थी, लेकिन जब रियांश उसे समझाता तो वो उसकी बात भी आसानी से मान लिया करती थी। वो जितनी पढ़ाई में तेज थी उतनी ही मोबाइल, लैपटॉप, आईपैड जैसे टेक्नोलॉजी चीजें यूज करने में भी तेज थी। वो जो कुछ भी पढ़ती या लिखती उसे वो सब अच्छे से याद रह जाता, क्योंकि आम बच्चों के कंपैरिजन में उसकी मेमोरी काफी शार्प थी। परिधि ने थोड़ी देर और परी से बातें की और उसे स्कूल जाने की इम्पोर्टेंस भी समझाई। परी भी उसकी बातें अच्छे से समझ रही थी और उसने भी आखिरकार परिधि की बात मान ली और स्कूल जाने के लिए तैयार हो गई। वैसे तो परिधि खुद भी पढ़ाई के मामलों में पूरी तरह से नौसिखिया ही थी, लेकिन जब से वो रियांश के घर में आई थी तब से ही जब कभी भी उसे मौका मिलता तो वो परी की नोटबुक या रियांश की लाइब्रेरी में से कोई ना कोई किताब अपने मैजिक की मदद से आसानी से पढ़ और समझ लेती थी। इसीलिए उसे परी को पढ़ाई की क्या इम्पोर्टेंस होती है उसे समझाने में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। डाइनिंग हॉल में दादाजी, उत्कर्ष जी, अनीता जी, रूही, केवन, क्रिश और नील सब लोग ब्रेकफास्ट कर रहे थे। रूही और केवन दोनों ही एक दूसरे के पास वाली चेयर पर बैठे थे, या यूं कहे कि केवन ने जानबूझकर नील को रूही से दूर रखने के लिए नील के रूही के पास बैठने से पहले ही खुद उसके पास वाली चेयर पर आकर बैठ गया। नील को केवन की ऐसी हरकत पर ज्यादा कोई फर्क पड़ा नहीं और नहीं उसे ये चीज अजीब लगी।
वो वहां से क्रिश के पास बैठ गया। लेकिन केविन की इस हरकत के पीछे की वजह रूही अच्छे से समझ चुकी थी, जिससे वो उस पर बुरी तरफ चीड़ उठी और केविन को तिरछी नजरों से घूरने लगी। जब केविन को इस बात का एहसास हुआ कि रूही उससे ही घूर रही है, फिर भी उसने ऐसे रिएक्ट किया जैसी कि उसे कुछ भी पता ही ना हो। वो वैसे ही आराम से अपना ब्रेकफास्ट एंजॉय करने लगा। जल्द ही रियांश भी अपना थ्री पीस सूट पहनकर वहां आया और उसके पीछे पीछे परिधि और परी भी नीचे आ गई और वो तीनों अपनी अपनी चेयर पर जाकर बैठ गए। वानिता जी ने जब रियांश को ऑफिस जाने के लिए अपने बिजनेस सूट में देखा तो वो उस पर गुस्सा होते हुए बोली, ये क्या रियांश, तुम इतने बन ठन कर नीचे क्यों आए हो? तुम्हें अभी भी रेस्ट की जरूरत है और तुम हो कि इतनी जल्दी ऑफिस जाने के लिए रेडी भी हो गए। रियांश ब्रेड का टुकड़ा अपने मुंह में लेते हुए बोला, मोम मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ, तो मुझे और रेस्ट की जरूरत नहीं है, और ऊपर से मेरा बहुत सा काम अभी भी पेंडिंग है जिसे मुझे जल्द से जल्द कंप्लीट करना है। मैं एक दिन की भी छुट्टी अफोर्ड नहीं कर सकता। देखा आपने, ये लड़का मेरी एक बात नहीं सुनता, इतनी चोट आई है इसे, अभी भी इसके सर पर पट्टी लगी हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी इसे सिर्फ अपने काम की पड़ी है, ये नहीं कि थोड़ा बहुत अपने आप पर भी ध्यान दे और कुछ दिनों तक रेस्ट कर ले, लेकिन नहीं, इस कुछ भी समझाना अपने सर को दीवार पर पटकने के बराबर है। अनीता जी ने गुस्से से बिफरते हुए अपने पति से अपने बेटे रियांश की शिकायत की। उत्कर्ष जी ने तो अपना सिर पिट लिया। वो दोनों में से किसी की भी साइड नहीं लेना चाहते थे और ना ही उनका कोई इंटरेस्ट था उन दोनों के झमेले में पड़ने का, इसीलिए उन्होंने उन पर ध्यान न देते हुए अपना ब्रेकफास्ट एंजॉय करना बेहतर समझा। वहीं जब अनीता जी ने देखा कि उनके पति परमेश्वर उनकी बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे तो उन्हें और भी ज्यादा गुस्सा आ गया, लेकिन इससे पहले कि वो अपने पति की भी क्लास लगा देती, परिधि ने सब जा ध्यान अपनी तरफ खींचे हुए कहा, मुझे एक्चुअली आप सबको कुछ बताना है। परी स्कूल एडमिशन के लिए मान गई है, वो स्कूल में पढ़ने जाने के लिए तैयार है। अतिथि की बात सुन सब खुश हो गए। वो सब भी यही चाहते थे कि परी स्कूल में पढ़ाई करने के लिए तैयार हो जाए, लेकिन जब भी कोई उससे इस बारे में बात करता तो वो हमेशा डर जाती और स्कूल जाने से भी मना कर देती। उन्हें ये तो नहीं पर था कि पति उस बात के लिए कैसे रही हुई, लेकिन फिर भी सब बहुत खुश थे। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है, दादाजी ने खुशी से कहा। अनीता जी भी उनकी हाँ में हाँ मिलते हुए बोली, हाँ पापा, ये तो सच में बहुत ही अच्छी बात हुई, अब हमारी परी भी बाकी बच्चों की तरह स्कूल जाएगी और वहां बेहद सारी मस्ती भी करेगी, है ना परी? अनीता जी ने परी को देखते हुए उससे प्यार से पूछा।
जिस पर परी उन्हें देखते हुए बस स्माइल पास कर दी और अपने चेहरे को अपने डेड की तरफ घुमा दिया। रियांश ने भी खुश होकर प्यार से उसके सर पर अपना हाथ फेरते हुए कहा, तो फिर ठीक है, अगर मेरी लिटिल प्रिंसेस स्कूल जाने के लिए तैयार है तो हम दो दिनों के बाद आपका एडमिशन इस शहर के सबसे बेस्ट स्कूल में करवा देंगे। दो दिन बाद क्यों, कल क्यों नहीं? अनीता जी ने सवाल पूछा। उन्हें समझ नहीं आया कि रियांश दो दिन बाद परी के एडमिशन की बात क्यों कर रहा है। अगर वो चाहे तो कल क्या आज ही उसका एडमिशन करवा सकता है, फिर वो दो दिन और क्यों वेट करना चाहता है। रियांश ने अपना ब्रेकफास्ट कंप्लीट कर लिया था। वो अपना मुंह पोंछते हुए अपनी जगह से खड़ा हुआ और बोला, वो सब मैं आपको रात को घर वापस आने पर बताऊंगा, फिलहाल मुझे देर हो रही है तो मैं ऑफिस के लिए निकल रहा हूँ। फिर रियांश रूही की तरफ पलटते हुए आगे बोला, और रूह बच्चा आज तुम्हारा इंटरव्यू है ना, उसके लिए ऑल the best. बोलते हुए रियांश ने रूही के फरहेड पर किस कर दिया। रूही भी अपनी जगह से उठ खड़ी हुई और रियांश को हग करते हुए बोली, thanks भाई। रियांश ने भी रूही को गले से लगा लिया और उसके बालों पर प्यार से हाथ फेरा। फिर सबको बाय बोल वो तीनों रियांश, परी और परिधि रियांश के ऑफिस के लिए निकल गए। बाकी सब भी एक एक कर अपने अपने वर्क प्लेस के लिए निकल गए। To be continued. Chapter 99, Kevin और रूही की नोक झोंक दिल मेहरा इंडस्ट्रीज। केविन और रूही केविन की कार से साथ में ही उसके ऑफिस पहुंचे। पूरे रास्ते उन दोनों के बीच सन्नाटा पसरा रहा। उन दोनों में से किसी ने भी एक दूसरे से बात करने की कोशिश नहीं की। रूही लगातार खिड़की के बाहर देख रही थी, तो वहीं केविन अपने फोन में लगा हुआ था। वो शायद किसी से फोन पर ही चैट कर रहा था और उसके चेहरे पर एक सेटिस्फैक्शन वाली स्माइल थी। जब ड्राइवर ने उनकी कार को ऑफिस के गेट के अंदर दाखिल कर उस बड़ी सी ग्लास की इमारत के सामने रोकी कि तुरंत ही केविन का गार्डर उनके पास आ गया और उनकी कार की पिछली साइड का डोर को ओपन किया, जिसमें से बड़े ही एटीट्यूड और स्टाइल से केविन अपने कोट के बटन लगाते हुए बाहर निकला। वहीं रूही ने अपने हाथ में अपनी फाइल ली और इससे पहले कि वो अपने साइड का डोर ओपन करके बाहर निकले कि तभी केविन ने उसके पास आकर उसकी साइड के डोर को उसके लिए खोल दिया। ये देख रूही चौंक गई, लेकिन जल्दी ही अपने चेहरे के एक्सप्रेशन को नॉर्मल कर दिया और धीरे से कार से बाहर निकल गई। केविन ने तुरंत उसका हाथ पकड़ लिया और उसे ऑफिस के अंदर को और के जाने लगा। ये देख कि केविन ने उसका हाथ पकड़ा है, रूही दोबारा चौंक गई और घबराते हुए पहले अपने आसपास देखा। जब वो श्योर हो गई कि किसी ने उन्हें नहीं देखा, तब वो थोड़ा नॉर्मल हुई और केविन को घूरकर देखते हुए अपनी जगह पर रुक गई। तो केविन भी चलते चलते रुक गया और उसकी तरफ पलटकर देखने लगा।
रूही चिढ़कर उस पर गुस्सा होते हुए बोली, ये क्या हरकत है केविन? हम तुम्हारे घर में या किसी लव गार्डन में नहीं है जहां तुम मेरा हाथ पकड़कर वॉक के लिए निकले हो। ये तुम्हारा ऑफिस है, अगर गलती से भी किसी एम्प्लॉय ने हमें उस तरह देख लिया होता तो क्या सोचते वो हमारे बारे में? और तुम तो उस कंपनी के बॉस हो, इसीलिए तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा। लेकिन लोग मुझे गलत समझेंगे जो मैं हरगिज भी। इससे पहले कि रूही अपनी बात पूरी कर पाती, केविन उसे उसकी कमर से पकड़कर अपनी तरफ खींचता है और उसे अपने से चिपका लेता है और धीरे से रूही के चेहरे के करीब अपने होंठों को ले जाकर कहता है, भला तुम्हें कब से लोगों से फर्क पड़ने लगा? वो तुम ही थी ना जो हमेशा कहती थी कि लोगों को बस अपने मनोरंजन के लिए कोई ना कोई टॉपिक चाहिए होता है, जिन्हें वो अपने फ्रेंड सर्कल में फैलाकर यहाँ वहाँ की बातें करते रहे। उन्हें उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि जिसके बारे में वो लोग बात कर रहे हैं, उस बात में कितनी सच्चाई है और कितनी नहीं। उससे किसी की लाइफ, किसी के करियर पर क्या असर पड़ सकता है, उन्हें उन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्हें बस गॉसिप करना आता है, बाकी चीजों से उन्हें कोई लेना देना नहीं होता। फिर हम उनकी परवाह क्यों करें? बल्कि हम वो ही करना चाहिए जो हमारा दिल हमें करने को कहता है। और मैं भी तो वो ही कर रहा हूँ ना स्वीट हार्ट, यानी इनडायरेक्टली मैं तुम्हारे नक्शे कदम पर ही तो चल रहा हूँ। केविन ने बड़े प्यार से अपने दूसरे हाथ से रूही के गाल को सहलाते हुए कहा। रूही तो हैरानी में आंखें फाड़े केविन को देखती ही रह गई। केविन अपनी बात आगे कंटिन्यू करते हुए बोला, अब चलो जल्दी अंदर, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। सरप्राइज? अब ये इंसान कौन सा बम मेरे सर पर फोड़ने वाला है? एक तो आज ये मुझे शोक पे शोक दिए जा रहा है, ऊपर से अब ये सरप्राइज। सीरियसली मुझे ओ दी दिन इन आदमी के चक्कर में हार्ट अटैक जरूर आ जाएगा। रूही मन ही मन ये सब सोच रही थी कि उसे पता भी नहीं चला कि कब केविन उसे ऑफिस के अंदर लेकर आ गया। उसका ध्यान तब टूटा जब उसके कानों में क्लैपिंग की आवाज गूंज उठी। उसने हैरानी से अपने चारों ओर देखा तो ऑफिस का पूरा स्टाफ वहां मौजूद था और वो लोग उन्हें देखकर खुशी से चहकते हुए तालियां बजा रहे थे। रूही को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हो क्या रहा है। वो बस हैरानी और कंफ्यूजन में अपने आसपास देखे जा रही थी। तभी केविन ने सबको देखते हुए कहा, हेलो एवरीवन, आप सब इन्हें तो जानते ही होंगे। केविन ने रूही की तरफ देखते हुए अपने स्टाफ से कहा। वो आगे बोला, लेकिन फिर भी मैं आप सबको इनसे इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ। Meet my wife Mrs Ruhi Kevin Mehra और मेहरा इंडस्ट्रीज की 50% शेयर की मालकिन भी। अब से ये कंपनी जितनी मेरी है उतनी ही मेरी वाइफ रूही मेहरा को भी है। वो भी अब से इस कंपनी की 50% शेयर की पार्टनर है।
सब लोग ये सुन फिर से वलैपिंग करने लगे। तब जाकर रूही होश में आई, वरना केवन की बातें सुनकर तो उसे सदमा ही लग गया था। कहाँ वो यहाँ एक एम्प्लॉय की तरफ काम करने आई थी और अब उसी जगह की आधी मालकिन बन चुकी थी। वो केविन से इस बारे में बात करना चाहती थी, लेकिन तभी वहां के स्टाफ में से दो लोग एक बहुत ही बड़ा चॉकलेटी केक लेकर आ गए और सारे स्टाफ ने उन दोनों को साथ में केक कटिंग करने के लिए फोर्स किया। उन दोनों ने सबका दिल रखने के लिए वो केक साथ में काटा और केविन ने अपने असिस्टेंट को रूही का केबिन बताने को कहा। उसे तो ने बाद में देख लूंगी, रूही ने केविन को देखते हुए मन ही मन चिढ़ते हुए कहा और सबकी ओर देखते हुए उनके लिए इतना कुछ करने के लिए सबको पोलाइटली thanks कहा। फिर वो उस असिस्टेंट के साथ चली गई और केविन भी अपने केबिन में चला गया होगा। वहीं कपूर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज में लंच में अभी काफी वक्त था। परिधि और परी ऑफिस में बैठे बैठे बोर हो रहे थे, तो परिधि को एक आइडिया आया और उसने उस बारे में रियांश से बात की तो उसने भी उसे शॉपिंग करने की परमिशन दे दी, क्योंकि वो दोनों जिस मॉल में जाने वाले थे वो कंपनी के पास ही था। तो परिधि परी को लेकर शॉपिंग करने चली गई। उसके साथ ऑफिस की एक फीमेल स्टाफ भी थी, क्योंकि रियांश को पता था कि उसकी बीवी कभी कभार बच्चों वाली हरकतें करती थी, उसका कोई भरोसा नहीं कब क्या कर बैठे। पहले तो परिधि ने इस बात के किए विरोध किया, लेकिन फिर जैसे तैसे उसकी बात पर मान गई और वो तीनों शॉपिंग करने चली गई। परिधि के वहां से जाने के थोड़ी देर बाद ही कपूर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के बिल्डिंग के गेट के अंदर एक साथ तीन ब्लैक कारें एंटर हुई। दो कार में से ब्लैक सूट पहने बॉडीगार्ड्स बाहर निकले और बीच वाली ब्लैक कार के सामने जाकर पीछे की सीट का दरवाजा खोला। उसके अंदर से एक आदमी ब्लैक थ्री पीस सूट पहने बाहर निकला और कंपनी के अंदर बढ़ गया। उसके पीछे पीछे उसके बॉडीगार्ड्स भी अंदर चले गए। अपने आदमियों को गेट के एंट्रेंस के पास ही खड़े रहना का बोल वो खुद रिसेप्शनिस्ट के पास गया और अपना नाम बताकर रियांश से मिलने की बात कही। रिसेप्शनिस्ट उस शख्स के पास कोई अपॉइंटमेंट न होने की वजह से वो उसे अपने बॉस के केबिन में नहीं भेज सकती थी, इसीलिए उसने नितिन को कॉल किया, जो कि रियांश का दूसरा असिस्टेंट था। जब उसने रिसेप्शनिस्ट के मुंह से उस शख्स का नाम सुना तो वो तुरंत बिना एक भी पल गवाए अपने केबिन से लगभग भागता हुआ नीचे रिसेप्शनिस्ट के पास आया और जब उसने उस शख्स को देखा तो उसने रिस्पेक्टफुली उसका अभिवादन किया और उसे रियांश के केबिन के बाहर छोड़कर वहां से अपने केबिन में चला गया। जब उस शख्स ने बिना नोक किए केबिन में एंटर हुआ तो रियांश ने भी बिना उसकी ओर देखे बोला, तो तुम फाइनली आ ही गए। तुम बुलाओ और मैं ना आऊं, ऐसा कभी हो सकता है क्या? उस शख्स ने एक छोटी सी स्माइल देते हुए रियांश से कहा। To be continued, chapter 100, Raghav का वापस आना।
जब उस शख्स ने बिना नोक किए केबिन में एंटर हुआ तो रियांश ने भी बिना उसकी ओर देखे बोला, तो तुम फाइनली आ ही गए। तुम बुलाओ और मैं ना आऊं, ऐसा कभी हो सकता है क्या? उस शख्स ने एक छोटी सी स्माइल देते हुए रियांश से कहा। रियांश ने अपनी फाइल्स को अपने डेस्क पर रखकर अपनी आंखें ऊपर की ओर उठाए और एक छोटी सी स्माइल करते हुए अपनी जगह से उठा और उस शख्स के पास जाकर उसे अपने गले से लगा लिया। उस शख्स ने भी स्माइल करते हुए रियांश को बैक हग किया। Thank God कि तेरी याददाश्त वापस आ गई, वरना मुझे तो ये लगा था कि कहीं तू आमिर खान की तरफ गजनी ना बन जाए। वो शख्स रियांश से अलग होते हुए बोला और खिलखिलाकर हंस पड़ा। उसे अपने उस पर हंसता देख रियांश ने गुस्से में आकर उसके पेट पर एक मुक्का मार दिया। आउच! वो शख्स चिल्लाया और अपने पेट पर हाथ रख दर्द से तड़पते हुए रियांश से बोला, साले कमीने, इतनी जोर से कौन मारता है, तुझे हाय लगेगी मेरी, साले जहन्नुम में जाएगा तू, मॉन्स्टर कहीं का। रियांश उसकी ओवर एक्टिंग देखकर चीड़ उठा और उसे धमकी देते हुए बोला, ज्यादा ड्रामा मत कर वरना इस बार निशाना तेरा पेट नहीं बल्कि तेरा हैंडसम सा दिखने वाला चेहरा होगा, जिसे मैं किसी फुटबॉल की तरह बना दूंगा, और फिर अपनी उझड़ी हुई शकल ले जाकर अपनी बीवी शालू को दिखाना, जरा उसे भी तो पता चले कि उसका पति पीटने के बाद आखिर कैसा दिखता है। इतना कहने के बाद रियांश राघव पर हंसने लगा। वहीं राघव ने उसकी बात सुन अपना मुंह बना लिया और जाकर सोफे पर पसर गया। ये और कोई नहीं बल्कि राघव रायजादा था। रियांश की याददाश्त जैसे ही वापस आई उसे सबसे पहले राघव का ही ख्याल आया और उसने उसे कॉल करके दिल्ली से मुंबई बुला लिया। वैसे तो रियांश की याददाश्त जाने के बाद राघव अक्सर रियांश और केविन से फोन पर बात कर लिया करता था, लेकिन कभी भी उसने उन्हें ये शक तक नहीं होने दिया था कि वो रियांश के पास्ट के बारे में कुछ भी जानता था। राघव और रियांश की फैमिली चाहती थी कि वो दोनों ही आर्मी ट्रेनिंग ले और यदि दौरान वो दोनों मिले थे और तब से ही वो दोनों अच्छे दोस्त बन गए थे। लेकिन रियांश को अपना फैमिली बिजनेस भी संभालना था, इसीलिए उसे बीच में ही आर्मी छोड़नी पड़ी। वहीं राघव का भी फैमिली बिजनेस था, लेकिन उसे उसका छोटा भाई रिधान रायजादा संभालता था। लेकिन जब राघव को अपने पेरेंट्स की डेथ की न्यूज मिली तो वो सब कुछ छोड़कर अपने छोटे भाई के पास वापस लौट गया। लेकिन उसका बिजनेस में खास इतना इंटरेस्ट नहीं था, इसीलिए वो रियांश के लिए काम करने लगा। वो रियांश को जानता था कि भले ही उसका नाम अंडरवर्ल्ड की दुनिया में भी काफ़ी पॉपुलर था और यहाँ तक कि वहाँ के लोग भी उसके नाम से डरते थे, लेकिन फिर भी कभी रियांश ने कोई गलत काम नहीं किया था। उसने हमेशा से सिर्फ अपने फैमिली बिजनेस को और आगे कैसे बढ़ाया जाए उसके बारे में ही सोचा था और उसके दिन रात की कड़ी मेहनत का ही नतीजा था कि आज उसकी कंपनी एशिया की टॉप कंपनियों में से एक थी।
जब रियांश की याददाश्त चली गई थी तब राघव शालू को लेकर अपने पुश्तैनी घर जो कि दिल्ली में था उसे वहां ले गया और फैमिली बिजनेस में अपने छोटे भाई की हेल्प करने लगा। लेकिन कुछ वक्त बाद जब उसके छोटे भाई की शादी हो गई तब वो अपनी वाइफ के साथ अब्रॉड में शिफ्ट हो गया, वो भी हमेशा हमेशा के लिए। और अपने फैमिली बिजनेस का मालिकाना हक उसने अपने बड़े भाई राघव को सौंप दिया। राघव ने भी उसके बाद अपने फैमिली बिजनेस को एक अलग ही मुकाम पर पहुंचा दिया था और फिलहाल वो अपनी वाइफ और बेटे के साथ दिल्ली में रहता था। लेकिन रियांश के उसे मुंबई बुलाने पर उसने मुंबई में भी अपना खुद का एक विला खरीद लिया और अपनी वाइफ और बेटे के साथ यहाँ शिफ्ट हो गया और जल्द ही वो अपने बिजनेस को भी मुंबई में सेटअप कर लेगा। रियांश भी उसके पास वाले सोफे पर जाकर बैठ गया। तभी रियांश के केबिन का डोर नोक हुआ। रियांश ने कम इन कहा तो रियांश का दूसरा असिस्टेंट वैभव एक प्यून के साथ अंदर एंटर हुआ। उन्होंने उन दोनों को ग्रिट किया और उनके हाथों में जो खाने पीने की चीजें मौजूद थी वो सब कुछ उन्होंने कॉफी टेबल पर रख दिया और वहां से चले गए। उनके जाने के बाद राघव ने अपनी कॉफी का मग उठाया और उसका एक सिप लेते हुए रियांश को देखा जो चुपचाप अपनी कॉफी के मग को घूरते हुए देखे जा रहा था। उसे ऐसा करता देख राघव चीड़ गया और उसका ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए उसे तंज कसते हुए बोला, तेरा उस कॉफी के मग को घूर घूर कर देखते हुए ही उसमें छेद करने का इरादा है क्या? इतना भी उसे मत घूर की बेचारा शर्म के मारे टूट ही जाए। राघव की आवाज से रियांश अपने सेंस में वापस आया और अपने सीरियस एक्सप्रेशन से उसकी ओर घूरते हुए देखने लगा। उसे इतना सीरियस होता देख राघव भी सोफे पर सीधा होकर बैठ गया और अब वो भी सीरियस होकर बोला, तो अब बता कि तूने मुझे इतना अर्जेंटली यहाँ क्यों बुलाया? Because मैं तुझे इतना तो जानता हूँ कि तू बिना किसी ठोस वजह के मुझे यहाँ नहीं बुलाएगा। तो अब बता कि क्या बात है और पांच साल पहले तेरे और परिधि के साथ क्या हुआ था? वो अचानक कहाँ गायब हो गई थी? मुझे वो सब कुछ जानना है जो अब तक तेरी लाइफ में हुआ है। राघव की बात सुन रियांश ने एक आह भरी और उसे शुरू से सब कुछ बताने लगा। मेहरा इंडस्ट्रीज। अचानक ही केविन के ऑफिस का दरवाजा बिना नोक किए हुए जोर से खुल गया और रूही गुस्से से तमतमाते हुए अंदर आ गई और अपने दोनों हाथ केविन के ग्लास टेबल पर जोर से मारते हुए गुस्से से बोली, बाहर जो कुछ घंटे पहले तुमने किया उसका क्या मतलब था? रूही का सवाल सुन केविन ने एक नज़र उसे देखा। रूहियों ने आज फॉर्मल कपड़े पहने थे, लेकिन उसके बावजूद भी वो आज हमेशा की तरह ही खूबसूरत लग रही थी। उसने उस पर से अपनी नजरें हटा ली और वापस से अपने लैपटॉप पर नजरें गड़ा ली और काम करने लगा। उसने ऐसे रिएक्ट किया था जैसी कि रूही वहां हो ही ना। ये देख रूही को बहुत तेज गुस्सा आया, लेकिन उसने अपने आप को संभाला और केविन से आगे बोली।
मैं यहाँ जॉब करने आई थी ना कि यहाँ की मालकिन बनने, फिर तुमने ये क्यों किया? क्या जरूरत थी तुम्हें यहाँ सबके सामने मुझे अपनी वाइफ के तौर पर सबसे इंट्रोड्यूस करवाने की? वैसे भी तुम्हारे लिए तो ये शादी सिर्फ एक फॉर्मेलिटी थी ना, ताकि तुम अपने गिल्ट को थोड़ा बहुत कम कर सको। केविन जो कब से रूही की बकवास सुन रहा था, लेकिन जब उसने उनकी शादी को सिर्फ एक फॉर्मेलिटी कही तो ये सुनते ही केविन को भी गुस्सा आने लगा। लेकिन वो फिर भी शांत रहते हुए अपनी जगह पर बैठा रहा। पर अब अब रूही की बातें उसके बर्दाश्त के बाहर जा रही थी। वो गुस्से से अपनी जगह से उठा और उसने अपने कदम रूही की ओर बढ़ा दिया। रूही ये देख घबरा गई और वो अपने कदम धीरे धीरे पीछे की ओर लेने लगी। लेकिन वो जैसे जैसे अपने कदम पीछे ले रही थी वैसे वैसे केविन उसकी ओर अपने कदम बढ़ा रहा था। रूही पीछे पीछे होते हुए केविन के ग्लास टेबल से टकरा गई। अब वहां से और पीछे जाने की जगह नहीं बची थी। ये देख रूही के हाथ पैर कांपने लगे थे। केविन बिल्कुल उसके पास आकर खड़ा हो गया था। उसे इस तरह उससे डरता देख उसका मूड काफी अच्छा हो गया। वो अपने मुंह को उसके कान के पास जाकर धीरे से अपनी सेक्सी वॉइस में बोला, अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं हमारी शादी को सीरियसली नहीं ले रहा, तो क्यों ना मैं तुम्हें आज इस बात को साबित करके दिखा दूं कि मैं तुम्हें लेकर हमारे रिश्ते को लेकर कितना सीरियस हूं। कहते हुए केविन ने रूही के कान को अपने दांतों के बीच लिया और उसे बाइट कर लिया। उसकी इस हरकत पर रूही के तो रोंगटे ही खड़े हो गए। To be continued.